चैप्टर 51 माया शेखावत को गाली दी तूने। उन ब्लॉक सूट वाले आदमियों ने माया को घेर लिया। लेडी बॉस आप कार में बैठे, एक आदमी ने कार का डोर ओपन कर माया से कहा। Who are you all? माया ने घूरते हुए सभी को देख पूछा। लेडी बॉस। माया को लगा कि यह सब उसके दुश्मन हैं, पर ये तो उसे लेडी बॉस के नाम से पुकार रहे हैं। वो खुद कंफ्यूज थी। माया जैसी ही कार में बैठने को हुई कि तभी गन सूट की आवाज़ वहां गूंज उठी। माया ने पीछे मुड़कर देखा तो हैरान रह गई, क्योंकि जिस आदमी ने उसे लेडी बॉस कहकर पुकारा था उसके ठीक माथे पर गोली लगी थी और वो एक जमीन पर मरा पड़ा था। सारे ब्लॉक सूट वाले आदमी सतर्क हो गए। माया ने सामने देखा, जहां मास्क पहने एक आदमी ने गोली चलाई थी और अगले ही पल वहां धध गोलियों की आवाज गूंजी। एक एक कर सारे ब्लॉक सूट वाले आदमी जमीन पर मरे पड़े थे। माया उन लाशों के बीच खड़ी थी। एक भी गोली किसी भी मास्क वाले आदमी ने माया को नहीं मारी थी और इसका कारण सिर्फ वही जाते थे। माया ने अपनी गन उन आदमी पर तान दी। अब तुम लोग कौन हो? माया ने घूरते हुए गुस्से से कहा। तभी उनमें से एक आदमी आगे आया जिसके हाथ में फोन था। माया की एक आईब्रो ऊपर चढ़ा गई। उस आदमी ने माया को फोन दिया और चुपचाप पीछे हट गया। माया ने फोन कान पर लगाया। तभी एक जानी पहचानी आवाज उसे सुनाई दी, माया शेखावत। अरे नहीं, अब तो आप मिसेज रावल हो गई हो। खैर रावल हो या शेखावत, मेरे लिए आप शेखावत ही रहोगी। वैसे पहचाना मुझे कि मैं कौन हूँ? फोन की दूसरी तरफ से एक आदमी ने हंसते हुए कहा। आवाज सुनकर माया के माथे पर लकीरें उमड़ आए। उसने एक मजाक उड़ाने वाली मुस्कान के साथ कहा, तुझे कैसे भूल सकती हूँ? तू वही नामर्द है जिसने एक हिजड़े को पैदा किया था और मैंने उस हिजड़े को एक चींटी की तरह मसल दिया। मैंने सही कहा ना? उसे उस आदमी के सवाल का जवाब भी दिया और उसका मजाक भी बना दिया। वही दूसरी तरफ वो आदमी अपने लिए ऐसे शब्द सुनकर गुस्से से चीख पड़ा। माया शेखावत एक औरत हो, औरत की तरह रहो, मर्द बनने की कोशिश मत कर, वरना तेरा ऐसा हाल करूँगा कि तेरा पति तुझ पर थूकना भी पसंद नहीं करेगा, समझी? वो आदमी गुस्से से दांत पीसते हुए बोल पड़ा। माया ने उसकी बात सुनकर मुट्ठी कस ली। इस आदमी के शब्द उसे पसंद नहीं आए। औरत और पति थूकना भी पसंद नहीं करेगा, ये मुझे सिखा रहा है। माया शेखावत को और माया को ऐसे लोग और उनकी बातों से नफरत है। यही सोच माया ने अपनी गर्दन सनकी की तरह मरोड़ी। भूल मत डीसीपी की तेरे हिजड़े बेटे और उसके ड्राइवर को एक औरत मतलब कि मैंने ही गंदी मौत मारा था। खैर यह सब छोड़ और ये बात कि ये नामर्द वाला काम क्यों किया, माया ने अपने आखिरी शब्द कहते वक्त सामने खड़े आदमियों को घूरा। दूसरी तरफ से डीसीपी जिसके बेटे और उसके ड्राइवर को माया ने मारा था, उस डीसीपी ने दांत पीसते हुए कहा, तूने मेरे बेटे को मारा माया शेखावत, तुझे क्या लगा मुझे पता नहीं चलेगा? आज तेरा काम तमाम होगा तभी मेरे बेटे की आत्मा को शांति मिलेगी, वो गुस्से से गुराया।
डीसीपी तेरी ये हिजड़ों की फौज मेरा एक बाल भी बाका नहीं कर पाएगी, समझा? माया ने गुस्से से दांत पीसते हुए कहा और फोन फेंक दिया। माया ने गन एक और बार लोड की और गुस्से से उस सामने खड़े आदमी पर गोली चला दी। वो आदमी एक चिक के साथ जमीन पर गिर पड़ा और उसने वही दम तोड़ दिया। माया ने अपनी जलती निगाहें उन तेरह आदमियों पर डाली जो उसे ही घूरते हुए आगे बढ़ रहे थे। नामर्द साला, माया ने उन आदमियों को देख डीसीपी को गाली दी। एक आदमी ने माया पर गन तान दी तो उसके ही आदमी ने गन को नीचे करते हुए कहा, औरत है, इसे गोली की क्या जरूरत, जबकि ये थप्पड़ से इसकी सारी हेकड़ी निकल सकती है। वो माया की तरफ देख मुस्कुराया। औरत औरत औरत, ये शब्द माया को चुभता था। भले ही वो औरत है पर उसने खुद को मर्द की तरह ट्रेन किया है। माया ने गुस्से से मुट्ठी कस ली। उसने अपनी गन कार में फेंक दी। तभी एक आदमी ने उसे थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाया। माया ने उसके हाथ को कसकर पकड़ घुमाकर उसके पीठ से लगा दिया। एक कड़की आवाज उस आदमी के उस हाथ से आई। वो दर्द से तड़प उठा। तभी एक और आदमी आगे आया और माया के बालों को पकड़ना चाहा। माया ने अपना पैर उठाकर उसकी गर्दन पर वार किया। उसकी हाई हील की नोक उस आदमी की गर्दन पर धंस गई, जहां से खून निकलने लगा। वो आदमी सीधे जमीन पर जा गिरा। माया ने फिर से फुर्ती दिखाकर उस आदमी के हाथ को फिर से घुमा दिया और एक जोरदार मुक्का उसकी गर्दन पर मारा। उस आदमी की नाक और कान से खून निकल आया। तभी दो आदमियों ने माया के दोनों हाथ पकड़ लिए। माया ने खुद को छुड़ाना चाहा। उसने समाने देखा। एक आदमी ने गुस्से से उसकी तरफ बढ़ते हुए कहा, साली छी मर्द बनने की कोशिश करती है। उसने माया को गाली दी। अपने लिए आज जिंदगी में पहली बार ऐसा शब्द सुनकर माया की आंखें उस धुपते सूरज की तरह लाल हो गई। जंगल साइड एरिया में अब अंधेरा होने लगा, क्योंकि सूरज डूबने लगा था और अंधेरा अपनी जगह बना रहा था। माया ने जलती निगाहों से उस गाली देने वाले आदमी पर डाली और उन पर जिन्होंने उसका हाथ पकड़ रखा था। माया ने अचानक से जंप की और उसने के आदमी के सीने पर लात मारकर उसे गिरा दिया और अपने दोनों हाथों को हल्का सा घुमाकर आजाद कर उस एक आदमी की गर्दन कसकर पकड़ उसका सिर अपनी कार के शीशे के अंदर धकेल दिया। कांच उस आदमी के सिर पर धंस गई। तभी एक आदमी ने माया के बालों पकड़ लिया। माया ने पीछे हाथ डालकर उसकी गर्दन को पकड़ उसे उठाकर अपने ऊपर से सामने पटक दिया और उसके लोअर पार्ट पर अपने हिल की नोक धंसा दी। आह की जोरदार चिक के साथ वो आदमी मौत की कगार पर था। ऐसे ही माया ने सारे आदमियों को मार दिया और फिर हाफते हुए उस अपने गन ली और उस आदमी के पास सड़क पर बैठ गई जिसने उसे गंदी गाली दी। माया ने अपने अपने होठों का खून साफ करते हुए उस आदमी के बालों को कसकर पकड़ लिया और दांत पीसते हुए, तुम मर्द हम औरतों के मामले में दिमाग से कम और कमर के नीचे से ज्यादा सोचते हो और गलती कर देते हो, और तूने भी कि मुझे गाली दी। चिखते हुए सनकी की तरह मुझे गाली दी। माया शेखावत को गाली दी तूने। माया ने गुस्से से गन की गोलियां उसके भेजे में उतार दी।
उस आदमी का खून माया के मुंह पर उठ गया। माया काली की तरफ दिखने लगी। वो हाँफ रही थी, उसकी आंखों में गुस्सा था, बेहिसाब गुस्सा, चेहरे पर खून की छिटे और बिखरे बाल। अचानक से माया के आंखों के सामने कुछ हो गुजरा। एक मासूम सी बच्ची अंधेरे में निर्वस्त्र सड़क के किनारे तड़प रही थी। आह! माया आसमान को देख जोर से चिल्लाई। उसने गुस्से से गन की बची गोलियां उस मरे हुए आदमी पर उतार दी। माया पागलों की तरह उसके फटे सिर को पैरों तले कुचलने लगी। चैप्टर 52 इजाजत है। वही दूसरी तरफ एक हफ्ता बीत गया था। इस एक हफ्ते में रडी ने डेनियल से कॉन्ट्रैक्ट करने की बहुत कोशिश की। वो दिन में कई बार उसे कॉल करती तो कई बार मैसेज कर मिलने को कहती, पर डेनियल का कोई जवाब नहीं मिलता। वो पछता रही थी अपनी की हरकत पर। डेनियल की कमी उसे हर बार महसूस होती थी। उसका जबरदस्ती करना, उसकी वो घटिया पनिशमेंट, ये सोच रडी की आंखों में नमी तैर गई। रडी ने ठान लिया कि वो आज सारी नाराजगी दूर करके रहेगी। वही दूसरी तरफ डेनियल अपने अपार्टमेंट में सोफे पर सिर टीका कर बैठा सो रहा था, या फिर आंखें बंद कर सिर्फ बैठा था। तभी डोर बेल बाजी। डेनियल ने अपनी आंखें खोल एक गहरी सांस ली और डोर ओपन किया तो सामने देख उसने फिर से गुस्से से दरवाजा बंद करना चाहा। तभी रडी ने अपनी हथेली बीच में कर दी। क्यों आए हो यहाँ हम? कहीं फिर से मेरी बेइज्जती तो नहीं करने आए हो? डेनियल ने गुस्से से सामने खड़ी रडी से कहा। एक दर्द उसकी आंखों में था तो जुबान पर गुस्सा और शिकायतें थी। वही रडी ने घिरे से कहा, अंदर नहीं बुलाओगे अपनी रडी डार्लिंग को? ये बात रडी ने घिरे से कही थी और वही अपनी रडी डार्लिंग सुनकर डेनियल ने साइड हट गया। रडी अंदर आए और उसके अपार्टमेंट को देखने लगी जो बहुत ही ज़्यादा साफ सुथरा था। डेनियल ने बहुत ही रुड तरह से कहा, क्यों आए हो यहाँ? माफ़ी मांगने, रडी ने नम आंखों से कहा। रियली माफ़ी मांगने? मेरी इतनी बेइज्जती की, मेरे प्यार, मेरी केयर को तुमने मजाक बना दिया और अब तुम यहाँ मुझसे माफ़ी मांगने आए हो। गहरी सांस लेकर ठीक है, कर दिया तुम्हें माफ़, अब निकलो यहाँ से, डेनियल ने गुस्से से कहा। तुम्हारे जाने के बाद पता चला कि तुम्हारे बिना मैं अधूरी हूँ। प्लीज़ डैनियल, प्लीज़ वापस आ जाओ, प्लीज़, नहीं रह सकती मैं तुम्हारे बिना, खालीपन सा महसूस होता है मुझे। आदत हो गए हो तुम मेरी और ज़रूरत भी, प्लीज़ लौट आओ प्लीज़, मुझे मुझे प्यार हो गया है तुमसे, आई लव you, ready ने अचानक से डेनियल के सीने से लग रोते हुए कहा। डेनियल ने अपने हाथों से रडी की पीठ को सहलाते हुए प्यार से घिरे से कहा, सच में प्यार करती हो? रडी ने अपना छोटा सा चेहरा उसके सीने से बाहर निकाला और डेनियल की आंखों में देख मासूमियत से अपना सिर ऊपर नीचे हिलाया। लाल नाक, गोरा क्यूट फेस और नम आंखें और लाल चेरी जैसे मुलायम होठ, जिसे देख डेनियल खुद को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। उसने अपने निचले होठ को दांतों तले हल्का दबाते हुए रडी से इजाजत मांगी। क्या मुझे तुम्हारे इस लबों को चुमने की इजाजत है? डेनियल ने प्यार से रडी के होठों सहलाते हुए इजाजत मांगी। इजाजत है, रडी ने एक टक उसकी आंखों में देखते हुए कहा।
पी लूँ तेरे गिले गिले होठों की सरगम, पी लूँ है पीने का मौसम। तेरे संग इश्क तारी है, तेरे संग एक खुमारी है, तेरे संग चैन भी मुझे को, तेरे संग बेकरारी है। डेनियल और रडी दोनों की आंखें बंद थी और दोनों घिरे घिरे एक दूसरे के होठों के करीब बढ़ते जा रहे थे और वो कुछ पल का फासला भी मीट गया। दोनों एक दूसरे के होठों को प्यासों की तरफ चुमने लगे, मानो उन होठों को पूरी तरह से खा जाने वाले हो। तेरे बीन जी नहीं लगदा, तेरे बीन जी नहीं सिकदा, तुझ पे है हारे मैं निवारे, दो जहां है है कुर्बा आया मेहरबा आया के मैं जो कुर्बा, सुन ले जरा मेरा कुर्बान। तुम्हारे साथ जिंदगी का हर पल जीना चाहता हूँ, तुम्हारे साथ बहुत सारे बच्चे पैदा करना चाहता हूँ, तुम्हें अपनी बीवी के रूप में देखना चाहता हूँ, हर रोज हर रात बेड पर तुम्हारे साथ वाइल्ड हो सेक्स करना चाहता हूँ, तुम्हें तुम्हारी हर गलती पर पनिशमेंट में देना चाहता हूँ और इस सब को पूरा करने के लिए तुमसे शादी करना चाहता हूँ। रडी डार्लिंग, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? डेनियल ने उस किस को ब्रेक लगाकर रडी के हाथों को थामते हुए प्यार से कहा। बिल्कि उसे प्रपोज किया, पर यह कैसा प्रपोजल था डेनियल जी? ये प्रपोजल है या तुम्हारी फरमाइश है? रडी ने डेनियल के सीने पर अपने छोटे से हाथों से मारते हुए उसे क्यूट तरह से घूरते हुए कहा। होश में रहूं क्यों आज मैं, तू मेरे बाहों में सीमटी है, मुझ समाई है यू, जिस तरह तू कोई हो नदी, तू मेरे सीने छुपती है, सागर तुम्हारा मैं हूँ। रडी की बात सुनकर डेनियल ने उसके आंखों में बिखरी हुई नमी को होले से साफ करते हुए प्यार से कहा, जो भी है सिर्फ तुम्हारे लिए है, मैरी मी रडी डार्लिंग, क्या तुम्हें कबूल है? कहकर डेनियल ने अपनी उंगली से रिंग निकाल कर रडी की तरफ की। पीलू तेरी धीमी धीमी लहरों की छम छम, पीलू तेरी सोंधी सोंधी सांसों को हरदम, पीलू है पीने का मौसम, तेरे संग इश्क तारी है, तेरे संग एक खुमारी है, तेरे संग चैन ही मुझको, तेरे संग बेकरारी है। रडी ने अपनी उंगली उस रिंग के डालते हुए कहा, कबूल है, अपनी जिंदगी का हर पल तुम्हारे साथ बिताना मुझे कबूल है। कहते वक्त दोनों एक दूसरे की आंखों में शिद्दत से देखे जा रहे थे। पीलू तेरे नीले नीले नैनों से शबनाम, पीलू तेरे गिले गिले होठों की सरगम, पीलू है पीने का मौसम, तेरे संग इश्क तारी है, तेरे संग एक खुमारी है, तेरे संग चैन भी मुझे को, तेरे संग बेकरारी है। एक बार फिर से दोनों एक दूसरे के होठों को चुमने लगे। पीलू तेरे नीले नीले नैनों से शबनाम, पीलू तेरे गिले गिले होठों की सरगम, पीलू है पीने का मौसम, तेरे संग इश्क तारी है, तेरे संग एक खुमारी है, तेरे संग चैन भी मुझे को, तेरे संग बेकरारी है। चैप्टर 53 सच का खुलासा। वही शेखावत मेंशन में सभी हॉल में परेशान बैठे थे। वहां सभी थे, वंश, अर्जुन, काया और अर्चना जी और राजवीर जी। सभी घबराए और परेशान थे क्योंकि रात के करीबन बारह बजने वाले थे, लेकिन माया का कोई ठिकाना नहीं था। उसका फोन भी बंद आ रहा था। वंश का तो हाल बेहाल था, माया उसकी जान थी और वो ही गायब थी। उसे देखकर लग रहा था कि मानो वो अभी रो देगा।
पता नहीं कहाँ चली गई है ये लड़की, मेरी जान निकली जा रही है और ये कहते कहते वंश रुक गया। अर्जुन ने वंश के कंधे पर हाथ रख उसे दिलासा देते हुए कहा, थन रख भाई, आ जाएगी भाभी, तुम चिंता न कर। वंश ने अर्जुन को एक नज़र देखा और वही सोफे पर बैठ गया। तभी सभी के कानों में टिक टिक की आवाज़ सुन दी। सभी ने उसी दिशा में देखा तो हैरान रह गए। सामने से माया आ रही थी। वो अभी बहुत गुस्से में थी और उसी हाल में थी। बिखरे बाल, चेहरे पर खून की छिटे, लाल आंखें। वंश ने माया को जल्दी से उसके करीब जाकर उसे जोर से लगे लगा लिया। माया को देख उसकी जान में जान आई है। वही माया एकटक बिना किसी भाव से सामने देख रही थी। उसने वंश हक बॉक नहीं किया। कहा थी तुम हान, तुम्हें पता है यहाँ हम सबको तुम्हारी कितनी चिंता हो रही थी और ये सब खून, तुम तुम ठीक तो हो ना? अर्चना जी ने जल्दी से आगे बढ़ माया की फिक्र करते हुए कहा। वही उनकी बात सुनकर वंश भी माया से दूर हुआ और उसे देखा तो घबराते हुए कहा, तुम तुम ठीक तो हो ना? ये खून क्या हुआ है, कुछ बताओ बीवी। उसका दिल हद से ज्यादा अड़ा रहा था। माया अभी चुप थी। सभी उससे सवाल कर रहे थे। सभी के चेहरे पर टेंशन साफ दिख रही थी। वंश तो माया की पूरी बॉडी को चेक कर रहा था कि कहीं उसकी बीवी को कहीं चोट तो नहीं आए। सभी माया ने सवाल का जवाब मांग रहे थे। तभी माया ने वंश को बिना देखे सर्द आवाज में पूछा, कबीर रावल तुम्हारा भाई था है ना वंश? उसने अपना आखिरी शब्द कहते वक्त वंश की तरफ देखा। सभी एकदम चुपचाप से हो गए। खामोशी ने वहां अपनी जगह बना ली। वंश ने माया की बात सुनकर उससे ही सवाल किया, पहले मेरी बात का जवाब दो माया, कि क्या हुआ था तुम्हारे साथ? उसके बात करने का अंदाज माया की तरह हो गया। सभी हैरानी से दोनों को देखने लग गए। तभी माया ने वंश को देखते हुए गुस्से से कहा, हाँ या ना में जवाब दो मिस्टर वंश रावल की कबीर रावल तुम्हारा भाई है या नहीं? हाँ है तो, वंश ने माया को घूरते हुए कहा, और तुम अपने उस नामर्द भाई की मौत का बदला लेने के लिए मेरे पास आए, मुझसे शादी की अपने उस नामर्द मरे हुए भाई का की खातिर है ना? माया ने चिखते हुए कहा, mind your language Mrs Rawal, आप जिसके बारे में बात कर रही है वो भाई है मेरा। वंश ने दांत पीसते हुए कहा। उसे देखकर लग नहीं रहा था कि वो अभी कुछ देर पहले रोने को हुआ था माया के खातिर। सौतेला भाई मिस्टर रावल, माया ने वंश को घूरते हुए कहा। ये क्या हो रहा था, कोई कुछ बताएगा? राजवीर जी ने दोनों को से कहा। उनकी बात सुनकर माया ने वंश की तरफ उंगली दिखाते हुए कहा, मैं बताती हूँ पापा, ये मेरा पति वंश रावल, आपको तो सिर्फ आधा सच पता है इसका। इस आदमी ने मुझसे वो मासूमियत का धोख, वो शादी सिर्फ इसलिए कि क्योंकि ये अपने उस नामर्द भाई कबीर रावल का बदला ले सके और इसने धोखे से मेरी शेखावत इंडस्ट्री अपने नाम की।
वंश के करीब बढ़ गुस्से से, मैं फिर भी चुप इसलिए थी मिस्टर रावल क्योंकि कबीर रावल मेरे दिमाग से निकल ही गया था, लेकिन आज सब कुछ क्लियर हो गया। दरअसल जब डीसीपी के भेजे सभी आदमियों को माया ने मारा था, तभी डेढ़ साल पहले का हादसा माया को याद आया और उसकी में एक नाम ने उसके दिमाग में घर बना लिया, कबीर रावल। रावल, वंश रावल और कबीर रावल। वंश ने अचानक से माया के बालों को कसकर पकड़ गुस्से से दांत पीसते हुए कहा, क्यों मारा तुमने मेरे भाई को? कहीं इसलिए तो नहीं कि उसने तुम्हारा ईगो हट किया हो? ऐसा ही है ना मिसेज रावल? वंश ने माया के बालों को खिंचा। Don't call me Mrs Rawal, और हाँ उसे मैंने मारा ये पता कर लिया, लेकिन क्यों मारा ये पता क्यों नहीं किया मिस्टर वंश रावल? माया ने भी वंश के बालों को मुट्ठी में भर कहा। वंश को ये तो पता था कि माया ने उसके भाई को मारा, पर यह नहीं पता था कि क्यों मारा, क्योंकि माया ने जिन लड़कों को मारा था वो बहुत अमीर घर के थे। जो केस उन पर लगा था वो अपनी पावर से उन्होंने रातों रात दबा दिया। उस केस की एक भी न्यूज ना ही टीवी पर दिखाए और ना ही न्यूज़पेपर पर। Because he raped. तुम्हार भाई एक रेपिस्ट था, माया ने वंश की आंखें में देखते हुए गुस्से से कहा। सभी हैरानी से उन्हें देख रहे थे। माया की बात सुनकर तो अर्जुन और वंश हैरान रह गए, पर अगले ही पल वंश ने माया को दूर धकेल दिया और कहा, तुम एक साइको औरत हो माया, जिसे अपनी जिद के आगे कोई नहीं दिखता, और मेरे भाई को भी तुमने अपनी जिद के कारण ही इतनी बेरहमी से मारा और अब उस पर झूठा इंजाम लगा रही हो। सच कहा तुमने, मुझे अपनी जिद के आगे कोई नजर नहीं आता, पर वंश की आंखें में देखते हुए माया झूठी नहीं है। तुम्हारे भाई और उसके चार दोस्तों ने और एक साठ साल के आदमी ने मिलकर एक तेरह साल की मासूम बच्ची का बेरहमी से घंटों तक रेप किया और आखिर में उसे सड़क पर मरने के लिए छोड़ दिया, माया ने हल्की नम आंखों से कहा। क्योंकि एक औरत थी वो और एक बच्ची का वो बेहिसाब दर्द उसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता था। वंश ने जब माया की बात सुन तो वो गुस्से से कांप उठा। उसने आगे बढ़ गुस्से में एक जोरदार थप्पड़ माया को जड़ दिया और चिखते हुए कहा, झूठ मत बोलो माया शेखावत, वो मेरा भाई था, बचपन से साथ थे हम, साथ में बड़े हुए, मुझे पता है कि वो ऐसी गंदी हरकत कभी नहीं कर सकता था। वही सभी की हैरानी का कोई ठिकाना नहीं रहा। माया का चेहरा एक तरफ झुका हुआ था, बाल उसके चेहरे पर बिखर गए। अगर तुम दोनों ने एक ही मां की कोख से जन्म लिया होता तो शायद वो ऐसी हरकत नहीं करता। वंश की तरफ देखा सर्द आवाज में, पर था तो नाजायज, तुम्हारे बाप की अयाशों की निशानी। और हाँ, तुम्हें यकीन नहीं है न मुझ पर तो ठीक है, खुद चल कर देखो उस बच्ची का हाल, माया ने कहा और वंश का हाथ पकड़ उसे खींचते हुए वहां से लेकर जाने लगी। सभी उनके पीछे चल दिए। प्लीज कमेंट करें और रेटिंग करते रहे। चैप्टर 54 गैंग रेप और तलाक। एक साल पहले 31 दिसंबर जहां लोग नए साल का जश्न मना रहे थे, वहीं दूसरी तरफ एक लाल रंग की भड़कीली कार सड़क पर तेजी से दौड़ रही थी। उस कार में से कुछ नौजवान लड़कों की हाफने की तो कुछ की हंसने की आवाज़ आ रही थी। एक साल पहले 31 दिसंबर जहां लोग नए साल का जश्न मना रहे थे, वहीं दूसरी तरफ एक लाल रंग की भड़कीली कार सड़क पर तेजी से दौड़ रही थी।
उस कार में से कुछ नौजवान लड़कों की हाफने की तो कुछ की हंसने की आवाज़ आ रही थी और एक धीमी सी दर्द से भरी तड़पती आवाज़ थी एक मासूम तेरह साल की बच्ची की, जिसका वो लड़के बारी बारी से ना जाने कितने घंटों से रेप कर रहे थे। और एक धीमी सी दर्द से भरी तड़पती आवाज़ थी एक मासूम तेरह साल की बच्ची की, जिसका वो लड़के बारी बारी से ना जाने कितने घंटों से रेप कर रहे थे। एक गैंग रेप उस बच्ची का हो रहा था। गाड़ी सड़क पर घंटों से ऐसी ही दौड़ रही थी। वो मासूम सी अनाथाश्रम में रहने वाली बच्ची जो आज नए साल का जश्न मनाने चार दीवारी से बाहर निकली थी। एक गैंग रेप उस बच्ची का हो रहा था। गाड़ी सड़क पर घंटों से ऐसी ही दौड़ रही थी। वो मासूम सी अनाथाश्रम में रहने वाली बच्ची जो आज नए साल का जश्न मनाने चार दीवारी से बाहर निकली थी, आज उस लड़की का रेप नशे में धुत लड़के कर रहे थे। निर्वस्त्र लड़की गाड़ी की बॉक्स सीट पर तड़प रही थी और वो अमीर बाप के लड़के बेरहमी से एक मासूम का बलात्कार कर रहे थे। आज उस लड़की का रेप नशे में धुत लड़के कर रहे थे। निर्वस्त्र लड़की गाड़ी की बॉक्स सीट पर तड़प रही थी और वो अमीर बाप के लड़के बेरहमी से एक मासूम का बलात्कार कर रहे थे। मेरा भी हो गया, अब क्या करें इस लड़की का, जयन भिगीर डीसीपी के बेटे ने अपनी अपनी शर्ट पहनते हुए कहा। मेरा भी हो गया, अब क्या करें इस लड़की का, जयन भिगीर डीसीपी के बेटे ने अपनी अपनी शर्ट पहनते हुए कहा। फेंक देते हैं इसे, हम कोई दाग नहीं लगेगा, कबीर रावल ने सिगरेट जलाते हुए कहा। फेंक देते हैं इसे, हम कोई दाग नहीं लगेगा, कबीर रावल ने सिगरेट जलाते हुए कहा। पांचों लड़कों ने उस मासूम लड़की को कार में छोड़ उतर गए। इसे ठिकाने लगा देना, डीसीपी के बेटे ने अपने उस साठ साल के ड्राइवर के मुंह पर नोटों की गड्डी फेंकते हुए कहा और वो पांचों लड़कों वहां से चले गए। पांचों लड़कों ने उस मासूम लड़की को कार में छोड़ उतर गए। इसे ठिकाने लगा देना, डीसीपी के बेटे ने अपने उस साठ साल के ड्राइवर के मुंह पर नोटों की गड्डी फेंकते हुए कहा और वो पांचों लड़कों वहां से चले गए। उस बुढ़े ड्राइवर ने नोटों की गड्डी देख लालचियों की तरह हंसने लगा। उसने बॉक्स सीट पर निर्वस्त्र पड़ी उस मासूम लड़की को देखा। उस बूढ़े ड्राइवर ने नोटों की गड्डी देख लालचियों की तरह हंसने लगा। उसने बॉक्स सीट पर निर्वस्त्र पड़ी उस मासूम लड़की को देखा। वो साठ साल का आदमी उस तेरह साल की लड़की के दादा की उम्र का था, पर उन लड़कों के जाते ही उसने अपनी हैवानियत उस मासूम बेहोश पड़ी लड़की पर उतार दी। वो साठ साल का आदमी उस तेरह साल की लड़की के दादा की उम्र का था, पर उन लड़कों के जाते ही उसने अपनी हैवानियत उस मासूम बेहोश पड़ी लड़की पर उतार दी और उसे सड़क पर फेंक दिया। पर उसे ऐसा करते हुए मैंने देखा, माया ने नम आंखों से वंश की आंखों में देखते हुए कहा। और उसे सड़क पर फेंक दिया, पर उसे ऐसा करते हुए मैंने देखा, माया ने नम आंखों से वंश की आंखों में देखते हुए कहा।
माया ने जल्दी से ड्राइवर को गाड़ी रोकने को कहा और खुद बाहर आकर देखा तो वो लड़की जिसके शरीर पर हैवानियत भरी पड़ी थी। माया ने जल्दी से ड्राइवर को गाड़ी रोकने को कहा और खुद बाहर आकर देखा तो वो लड़की जिसके शरीर पर हैवानियत भरी पड़ी थी, उसे देख माया का दिल भी एक पल के लिए हिल सा गया था। लो योर आइज नाउ, अपना जैकेट निकालते हुए उस लड़की को पहनाते हुए सर्द आवाज में अपने पीछे खड़े ड्राइवर से कहा। उसे देख माया का दिल भी एक पल के लिए हिल सा गया था। लो योर आइज नाउ, अपना जैकेट निकालते हुए उस लड़की को पहनाते हुए सर्द आवाज में अपने पीछे खड़े ड्राइवर से कहा। ड्राइवर ने जल्दी से अपनी आंखें बंद कर दी। माया ने सामने जाती उस कार के नंबर को जलती नजरों से घूरा। उसने उस लड़की को गोद में उठा लिया और सबसे दूर उसे विला के बेसमेंट में रख उसका इलाज किया। ड्राइवर ने जल्दी से अपनी आंखें बंद कर दी। माया ने सामने जाती उस कार के नंबर को जलती नजरों से घूरा। उसने उस लड़की को गोद में उठा लिया और सबसे दूर उसे विला के बेसमेंट में रख उसका इलाज किया। इलाज के दौरान पता चला कि उस लड़की का लोअर पार्ट पूरा डैमेज हो चुका था, जिसमें से खून बह रहा था। मारपीट और सर पर गहरी चोट के कारण वो लड़की कोमा में चली गई। इलाज के दौरान पता चला कि उस लड़की का लोअर पार्ट पूरा डैमेज हो चुका था, जिसमें से खून बह रहा था। मारपीट और सर पर गहरी चोट के कारण वो लड़की कोमा में चली गई। मैं हाई कोर्ट तक गई, पर ये केस भी अभी कोर्ट से बाहर नहीं गया। क्यों? तो जिन नामर्दों ने इस मासूम का बलात्कार किया वो शहर के रईस जादों में गिने जाते थे और उन्हीं में से एक रईस था तुम्हारा भाई कबीर रावल, जिसे तुमने सब कुछ दिया पर उस पर अभी ध्यान नहीं दिया। माया ने वंश का कॉलर पकड़ गुस्से से चिखते हुए कहा। मैं हाई कोर्ट तक गई, पर ये केस भी अभी कोर्ट से बाहर नहीं गया। क्यों? तो जिन नामर्दों ने इस मासूम का बलात्कार किया वो शहर के रईस जादों में गिने जाते थे और उन्हीं में से एक रईस था तुम्हारा भाई कबीर रावल, जिसे तुमने सब कुछ दिया पर उस पर अभी ध्यान नहीं दिया। माया ने वंश का कॉलर पकड़ गुस्से से चिखते हुए कहा। सभी शेखावत मैनश के पीछे बने एक कमरे में थे, जहां अभी अभी उस लड़की को लाया गया था। वो कोमा से तो बाहर आ गई थी, पर बेजान थी। सभी शेखावत मैनश के पीछे बने एक कमरे में थे, जहां अभी अभी उस लड़की को लाया गया था। वो कोमा से तो बाहर आ गई थी, पर बेजान थी। सभी हैरानी से और दर्द से अभी उस बच्ची को देखते तो अभी माया और वंश को वंश तो सच्चाई जानकर चुप सा हो गया था। वो सिर नीचे कर माया के सामने खड़ा था और अर्जुन का भी यही हाल था। सभी हैरानी से और दर्द से अभी उस बच्ची को देखते तो अभी माया और वंश को वंश तो सच्चाई जानकर चुप सा हो गया था। वो सिर नीचे कर माया के सामने खड़ा था और अर्जुन का भी यही हाल था। तुम्हें पता है, उस बच्ची की तरह इशारा कर इस मासूम की गलती क्या थी? इसकी ये गलती थी कि ये अकेली अपनी नादानी और बचपने में उस अनाथाश्रम से बाहर निकली और आज इस हालत में है। सिर्फ यही गलती थी उसकी। माया ने उस लड़की के सिरहाने बैठ उसका सिर सहलाते हुए कहा। तुम्हें पता है, उस बच्ची की तरह इशारा कर इस मासूम की गलती क्या थी? इसकी ये गलती थी कि ये अकेली अपनी नादानी और बचपने में उस अनाथाश्रम से बाहर निकली और आज इस हालत में है। सिर्फ यही गलती थी उसकी। माया ने उस लड़की के सिरहाने बैठ उसका सिर सहलाते हुए कहा।
माया ने आगे गुस्से से दांत पीसते हुए कहा, इसलिए मार दिया मैंने सबको, क्योंकि ऐसे नामर्दों को जीने का कोई हक नहीं। कहकर माया ने वंश की तरफ देखा और कहा, और तुम अगर अब मुझे छोड़ना चाहते हो तो बेशक तुम मुझे छोड़ सकते हो, क्योंकि झूठ और फरेब की बुनियाद पर टिका कोई रिश्ता नहीं चलता। मैं तुम्हें खुद से आज़ाद करती हूँ। वंश बेबी, अपने आखिरी शब्द माया ने बहुत धीरे से वंश की तरफ देख कहे थे। माया ने आगे गुस्से से दांत पीसते हुए कहा, इसलिए मार दिया मैंने सबको, क्योंकि ऐसे नामर्दों को जीने का कोई हक नहीं। कहकर माया ने वंश की तरफ देखा और कहा, और तुम अगर अब मुझे छोड़ना चाहते हो तो बेशक तुम मुझे छोड़ सकते हो, क्योंकि झूठ और फरेब की बुनियाद पर टिका कोई रिश्ता नहीं चलता। मैं तुम्हें खुद से आज़ाद करती हूँ। वंश बेबी, अपने आखिरी शब्द माया ने बहुत धीरे से वंश की तरफ देख कहे थे। काया तो रोते हुए अर्जुन के सीने से जा लगी। अर्जुन ने उसका सिर सहला दिया। कुछ पल वहां शांति छाई हुई थी। तभी वंश ने घिरे से अपने कदम माया की तरफ बढ़ा दिए और जमीन पर घुटनों के बल गया और माया की गोदी में सिर रख रौंदू आवाज में कहा, चार साल का था तब मॉम की डेथ हो गई। उसके छह महीने बाद पापा ने शादी कर घर आए। उनके साथ में एक पाँच महीने का कबीर था। उन्होंने कहा कि आज से ये तुम्हारा छोटा भाई और ये तुम्हारी मॉम, जिन्होंने मुझे अपने सगे बेटे जैसा प्यार दिया और मैंने उसके बेटे को सगे भाई की तरह चाहा। जब पंद्रह साल का हुआ तो फिर डैड छोड़कर चले गए। घिरे घिरे मॉम बदल गई। प्यार करने वाला था तो सिर्फ कबीर पर, रोते हुए, पर पता नहीं था कि वो ऐसी हरकत करेगा। माया की तरफ देख, मुझे मत छोड़ो वाइफी, बहुत प्यार करता हूँ तुमसे, जी नहीं पाऊंगा तुम्हारे बिना, please don't leave me please. Vansh किसी मासूम बच्चे की तरह माया से लिपट कर रोने लगा। वहाँ सभी खड़े थे, सभी दोनों को देख रहे थे। तभी माया ने वंश के बालों को सहलाते हुए कहा, मुझे मेरी शेखावत इंडस्ट्री वापस चाहिए और तलाक भी। माया की बात सुनकर कहा खड़े सभी लोगों की हैरानी से आंखें बड़ी हो गई। प्लीज कमेंट करें और रेटिंग करते रहे। वैसे कल के चैप्टर को छह कमेंट मिले थे और दस लाइक, तो रोज ऐसे कमेंट और लाइक क्यों नहीं करते हो यार? प्लीज कमेंट करें और साथ में लाइक भी और रिव्यूज देना ना भूले। काया तो रोते हुए अर्जुन के सीने से जा लगी। अर्जुन ने उसका सिर सहला दिया। कुछ पल वहां शांति छाई हुई थी। तभी वंश ने घिरे से अपने कदम माया की तरफ बढ़ा दिए और जमीन पर घुटनों के बल गया और माया की गोदी में सिर रख रौंदू आवाज में कहा, चार साल का था तब मॉम की डेथ हो गई। उसके छह महीने बाद पापा ने शादी कर घर आए। उनके साथ में एक पाँच महीने का कबीर था। उन्होंने कहा कि आज से ये तुम्हारा छोटा भाई और ये तुम्हारी मॉम, जिन्होंने मुझे अपने सगे बेटे जैसा प्यार दिया और मैंने उसके बेटे को सगे भाई की तरह चाहा। जब पंद्रह साल का हुआ तो फिर डैड छोड़कर चले गए। घिरे घिरे मॉम बदल गई। प्यार करने वाला था तो सिर्फ कबीर पर, रोते हुए, पर पता नहीं था कि वो ऐसी हरकत करेगा। माया की तरफ देख, मुझे मत छोड़ो वाइफी, बहुत प्यार करता हूँ तुमसे, जी नहीं पाऊंगा तुम्हारे बिना, please don't leave me please. Vansh किसी मासूम बच्चे की तरह माया से लिपट कर रोने लगा।
वहां सभी खड़े थे, सभी दोनों को देख रहे थे। तभी माया ने वंश के बालों को सहलाते हुए कहा, मुझे मेरी शेखावत इंडस्ट्री वापस चाहिए और तलाक भी। माया की बात सुनकर कहा खड़े सभी लोगों की हैरानी से आंखें बड़ी हो गई। प्लीज़ कमेंट करें और रेटिंग करते रहे। वैसे कल के चैप्टर को छः कमेंट मिले थे और दस लाइक, तो रोज ऐसे कमेंट और लाइक क्यों नहीं करते हो यार? प्लीज़ कमेंट करें और साथ में लाइक भी और रिव्यूज़ देना ना भूले। चैप्टर 55 मेरे वंश बेबी को थोड़ा तड़पने दो। सभी हैरानी से माया की तरफ देखने लगे। वंश ने भी हैरानी से माया की तरफ देखा। I want to divorce, Maya ने एक बार फिर वंश की आंखों में देखते हुए कहा। ये तुम क्या कह रही हो बीवी, वंश ने हकलाते हुए कहा। माया की बात सुनकर उसकी जुबान उसका साथ नहीं दे रही थी। उसकी बीवी उससे तलाक की मांग कर रही थी। उसके दिल में टिस्सी मचल गई। माया ने वंश की बात सुनकर उसके आंसुओं को पहुंचते हुए कोल्ड वाइज कहा, वही जो तुमने सुना, मुझे तुमसे तलाक चाहिए। कहते वक्त माया के चेहरे के एक्सप्रेशन एकदम नॉर्मल लग रहे थे, मानो उसे अपनी कही बात पर कोई पछतावा नहीं। पर एक बात थी माया की आंखों में, और वो ये थी कि जैसे चेहरे पर एक इविल स्माइल हर बार होती है, वो आज आंखों में दिख रही थी। वंश अचानक से माया से दूर हुआ और तड़प कर कहा, बहुत प्यार करता हूँ तुमसे, तुमसे जुदा रह नहीं पाऊंगा। वो तड़प उठा। माया, तुम सच में अपनी जिद में पागल हो गई हो। तुम अपना बसा बसाया घर क्यों अपने हाथ से उजाड़ रही हो? तुम्हारी शादी को भी अभी तक ठीक से एक महीना भी नहीं हुआ है। अपनी जिद छोड़ दो, तुम अब शादीशुदा हो। अर्चना जी ने माया को समझाते हुए कहा। राजवीर जी भी कह पड़े, हाँ बच्चा, अब तो सारी गलतफहमी भी दूर हो गई है, माफ कर दामाद जी को, प्यार से माया को समझाया। शादी हो गई इसका ये मतलब नहीं कि मैं अपने उसूलों को बदल दूं। वंश की आंखों में देखते हुए उसके एकदम करीब बढ़, मुझे मेरे होने वाले एक्स हस्बैंड के साथ अकेले में कुछ बात करनी है, तो प्लीज़ आप लोग यहाँ से जा सकते हैं। माया ने अपने आखिरी शब्द सभी की तरफ देखते हुए कहा। सभी वहां से चले और नर्स भी उस बच्ची को लेकर चले गए। अब वहां कोई था तो सिर्फ वंश और माया। क्यों कर रही हो आप ये सब मिसेज रावल? वंश ने अचानक से गुस्से से माया की बाह पकड़कर दांत पीसते हुए कहा। याद करो वंश बेबी, हमारी शादी के अगले दिन मैंने तुमसे क्या कहा था? माया ने वंश को चेहरे को निहारते हुए घिरे से इविल स्माइल करते हुए कहा। माया की बात सुनकर वंश ने दिमाग पर जोर दिया तो उसे माया की कही बात याद आए, मुझसे माया शेखावत से पंगा लिया है, इसकी कोई तो वजह होगी। पर मेरी एक बात जरूर याद रखना, अगर वो वजह कोई खास वजह हुई तो मैं खुद अपने घुंटे टेक दूंगी, लेकिन अगर वही वजह बेफिजुल हुई, वंश की आंखों में देखते हुए, तो मुझे तुम्हारी ही कसम वंश बेबी, मैं मेरे साथ हुए धोखा का हिसाब ब्याज समेत लूंगी। ये वादा है माया शेखावत का। वंश ने माया की थुड़ी पकड़ी और जुनून से उसकी आंखों में देखते हुए कहा, तो अपने कहे कुछ चंद शब्दों को सच साबित करने के लिए तुम मुझसे अलग होना चाहती हो। उसने माया की थुड़ी को मसला। तुम्हारी कसम खाई थी वंश बेबी, तो पूरी तो करनी पड़ेगी, और वैसे भी तुमने मारे उन दो तीन थप्पड़ का हिसाब भी करना है वंश बेबी, माया ने पाउट करते हुए कहा।
गिरगिट भी इतनी जल्दी अपना रंग नहीं बदलता उतनी जल्दी माया अपने इमोशन बदलती हैं। मैं तुम्हें तलाक अभी नहीं दूंगा, तुम मेरी हो सिर्फ मेरी, और तुम्हें खुद से जुदा मैं कभी नहीं होने दूंगा, समझी तुम? वंश ने माया के बालों को पका। कल तलाक के पेपर तुम तक पहुंच जाएंगे, प्लीज साइन कर देना, माया ने वंश से अलग होकर स्माइल करते हुए कहा। कभी नहीं, वंश ने कहा और अचानक से आगे बढ़ माया के होंठों पर टूट पड़ा। हम उम्मम माया कराह उठी। करीबन दस मिनट की लंबी और गुस्से से भरी किस के बाद वंश ने माया के होठों को छोड़ा और उसके सिर से सिर जोते हुए हाफते हुए कहा, मिसेज रावल बहुत जिद्दी हो आप। माया ने वंश के होठों को हल्के से चुमा और धीरे से कहा, चलो आखिरी बार एक सेक्स करते हैं, क्या पता इसके बाद अभी वो भी तुम्हारे साथ नसीब हो। आहा, माया अपनी बात पूरी करती उसे पहले उसकी बात का मतलब समझ वंश ने माया के बालों को खींचा। सेक्स तो होगा मिसेज रावल, पर तलाक कभी नहीं होगा और ये बात याद रखना, मैं तुम्हें कभी खुद से दूर नहीं होने दूंगा। वंश माया को छोड़ तेज कदमों से चला गया। माया ने इविल स्माइल करते हुए अपने होठों को साफ किया। कुछ देर बाद माया अपने कमरे में थी। तभी काया तेज कदमों से उसके कमरे में आया और कहा, दी क्या आप सच में जीजू को डिवोर्स देने वाली हो? माया ने उसकी बात सुनकर अपनी एक आईब्रो ऊपर चढ़ा ली। हाँ, उसने जवाब दिया। पर क्यों? आपको पता है जीजू को आपकी बात सुनकर कितना हट हुआ, काया ने परेशानी से कहा। माया की बात सुनकर माया ने खुद को आईने में देखते हुए डेविल स्माइल करते हुए कहा, माय लिटिल डियर सिस्टर, तुम अभी बच्ची हो, ये सब तुम्हें समझ नहीं आएगा। जीजू ने सही कहा था दी, आपको अपनी जिद के आगे कोई नहीं दिखता, आखिर आप चाहती क्या है ये सब कर, काया ने कहा। तुम क्या चाहती हो? हम जहाँ तक मुझे पता है अर्जुन के साथ तुम पाँच महीनों से रिलेशनशिप में हो, पर अभी तक तुमने क्या चाहा है? काया की आंखों में देखते हुए, मैं बताऊं तुम्हें खुद नहीं पता कि तुम उस रिलेशनशिप में क्या चाहती हो, माया ने एक कॉन्फिडेंस के साथ कहा। क्योंकि माया को काया की उस नशे से भरी उस रात के लेकर आज तक की सारी खबर है, सिर्फ उसकी ही नहीं हर एक की जो उससे जुड़ा हो। तभी माया ने आगे कहा, कल हम उसके घर जाएंगे, तुम्हारी इंगेजमेंट की और शादी की बात करेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरी बहन ऐसे रिश्ते में रहे। माया की बात सुनकर काया इमोशनल हो गई। उसकी बहन सबसे मतलब सबसे अलग है, पर अपने बताया नहीं कि आप क्या चाहती हो, काया ने कहा। माया ने काया की तरफ देख एविल स्माइल करते हुए कहा, मेरे वंश बेबी को थोड़ा तड़पने दो, ताकि याद रहे कि आधी अधूरी जानकारी इकट्ठा कर बदला लेकर नतीजा क्या होता है, और वैसे भी बीवी हूँ उसकी तो इतना तो हक मेरा भी तो बनता है। प्लीज़ कमेंट करें और लाइक भी। वैसे आपको माया का कैरेक्टर कैसा लगता है? Chapter 56 you are under arrest Maya Shekhawat. वहीं दूसरी तरफ वंश वीआर इंडस्ट्री में अपने केबिन में बैठा लगातार ड्रिंक किए जा रहा था। अर्जुन भी कहीं उसके साथ था। वो सोफे पर बैठा हुआ था। दोनों के चेहरे पर टेंशन साफ दिख रही थी। तभी अर्जुन ने एक गहरी सांस लेकर कहा, कभी नहीं सोचा था कि वो ऐसा कुछ करेगा। हमने अपना बचपन साथ में बिताया था, पर वो इतनी गंदी हरकत करेगा मैंने सपने भी है सोचा था, उसने कबीर को याद कर वंश से कहा।
वही वंश ड्रिंक पर ड्रिंक करे जा रहा था। उसके दिल में कुछ और था तो दिमाग में कुछ और। उसके बाल बिखर गए थे, शर्ट के ऊपर के बटन खुले पड़े थे, आंखें लाल थी। वो हंसम दिख रहा था। अगर वो आज जिंदा होता तो अपने हाथ से मारता उसे, वंश ने अचानक गुस्से से दांत पीसते हुए कहा। उसकी बात सुनकर अर्जुन ने वंश को ड्रिंक करने से रोकते हुए कहा, आप बस कर यार, कितना पिएगा तू, पिछले एक घंटे सिर्फ ड्रिंक पर ड्रिंक किए जा रहा है। तो और क्या करूं मैं, मेरे भाई ने नामर्दों वाला काम किया, मेरी बीवी मुझसे तलाक मांग रही है, तो और क्या करूं मैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। मैं माया को खो नहीं सकता, बहुत प्यार करने लगा हूं मैं उस लड़की से, और वो जिद्दी हर बार अपनी जिद में मुझे तड़पाती रहती है, वंश ने तड़पते हुए कहा। हैश माया से दूर होने के ख्याल से ही वो तड़प रहा था। जैसा माया चाहती थी शायद वैसा ही हो रहा था। उसका वंश बेबी तड़प रहा था। वैसे भाभी साथ क्या हुआ था कुछ पता चला कि अचानक से आज ये सब, मतलब कुछ तो हुआ था उनके साथ जो शायद हमें पता नहीं। अर्जुन की आंखें कहते वक्त छोटी हो गई। हमें नहीं, सिर्फ तुझे पता नहीं है, वंश ने ड्रिंक का ग्लास नीचे रखते हुए कहा। अर्जुन ने अपनी आंखें छोटी कर वंश को घूरते हुए कहा, तो इसका मतलब तुझे पता है, बता क्या हुआ था भाभी के साथ। जयंत भीगिर का बाप डीसीपी मनोहर भीगिर के भाड़े के कुछ गुंडों ने उस पर हमला किया था, पर मेरी बीवी उनसे दो कदम आगे निकली, वंश ने अर्जुन की तरफ देखते हुए गर्व से कहा। उसे गर्व था अपनी बीवी पर, मतलब कि माया पर, क्योंकि वो अलग थी। वेल, तो वो अपने बेटे की मौत का बदला ले रहा है, अर्जुन ने सोफे पर लीन होकर कहा। सिर्फ वो ही नहीं बल्कि और भी हैं जो उसके साथ मिले हुए हैं, वंश ने सीरियस होते हुए कहा। वहीं दूसरी तरफ एक कमरे में जहां हल्की रेड लाइट जल रही थी, उसी कमरे में हर एक दीवार पर तस्वीरें टंगी हुई थी और कमरे के बीचों बीचों एक नौजवान शख्स शर्टलेस कनवास पर हाथ में ब्रश लेकर एक लड़की की तस्वीर बना रहा था। उसके माथे पर पसीना था, आंखों में जुनून था और चेहरा एकदम सख्त। वो कनवास पर माया की बिना कपड़ों की तस्वीर बना रहा था। मतलब सिर्फ माया का आधा चेहरा और उसकी गोरी खुली पीठ और उस पर एक छोटा सा तिल। जब से तुम्हें देखा है माया शेखावत, तब से आग लगी है मेरे जिस्म में। अब तो सिर्फ एक ही ख्वाहिश है खुद को तुम्हें समाने की। हर रोज सुबह शाम सिर्फ तुम चाहिए मुझे। पागल कर दिया है तुमने मुझे, उस नौजवान शख्स ने उस पेंटिंग को देखते हुए कहा। अगले दिन शेखावत मेंशन में सभी चुपचाप बैठे ब्रेकफास्ट कर रहे थे। तभी एक मेड आए और सिर झुका कर माया से कहा, मैम बाहर पुलिस आए हैं। उसकी बात सुनकर माया ने ब्रेकफास्ट करते हुए कहा, बाहर बिठाओ उन्हें। वही पुलिस की खबर सुनकर अर्चना जी और राजवीर जी काया भी हैरान रह गई। आज पहली बार शेखावत खानदान की दहलीज पर पुलिस आए थी। मैम साथ में डीसीपी सर के दामाद इप्स मुनव्वर सर भी आए हैं और उन्होंने ही आपके बारे में पूछा, मेड ने जवाब दिया। इप्स मुनव्वर का नाम सुनकर माया के चेहरे पर कातिलाना मुस्कान तैर गई। फिर तो उन्हें बाहर गार्डन में वेट करने को कहो और हाँ साथ में ये भी कहना कि मैम अपना ब्रेकफास्ट कर रही है तो इंतजार करे, माया ने कहा।
मैं जी मैम बोल वहां से चली गई। उसके जाते ही अर्चना जी ने गुस्से से कहा, माया तुम हद से ज़्यादा आगे बढ़ रही हो। आज पहली बार शेखावत खानदान की दहलीज पर पुलिस आए हैं और इसका मतलब तुम अच्छे जानती हो कि वो क्यों आए हैं। वो चीख उठी माया पर, क्योंकि शेखावत खानदान की बहुत इज्जत थी शहर में। किसी को शेखावत परिवार पर उंगली उठाने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि ऐसा कोई कारण किसी को कभी मिला ही नहीं। अपनी मॉम की बात सुनकर माया ने उनकी आंखों में देखते हुए एक अलग ही अंदाज में कहा, मॉम आज से पहले शेखावत खानदान में माया शेखावत नहीं थी और आज मैं हूँ माया। माया शेखावत तो ये सब होता रहेगा। उसकी बात सुनकर अर्चना जी ने कहा, पर हमारी रेपुटेशन का क्या? अगर ये खबर की मीडिया तक पहुंच गई तो शेखावत खानदान की सालों की इज्जत पर मिट्टी में मिल जाएगी। आपके लाडले दामाद वंश यानी कि मेरे पति ने शेखावत खानदान की इज्जत पंद्रह दिन पहले ही मिट्टी में मिला है, शेखावत इंडस्ट्रीज को अपने नाम कर। तो अब इज्जत साइड रख इज्जत लुटने वालों के खानदान को मिट्टी में मिलाना है, माया ने एक स्माइल के साथ कहा और बाहर चली गई। राजवीर जी तो माया को जाते हुए देख बोल अर्चना जी से बोल पड़े, तुम भी जवानी में ऐसी थी। उनकी बात सुनकर अर्चना ने उन्हें घूरा। वही माया जब बाहर आए तो देखा कि एक पुलिस वाला जो डीसीपी का दामाद था और कुछ लेडी पुलिस वहां खड़ी थी। क्या बात है डीसीपी टोली यहाँ, माया ने घिरे से डीसीपी के दामाद मुनव्वर से कहा। You are under arrest Maya Shekhawat, एक लेडी पुलिस ने जल्दी से आगे बढ़कर कहा। और वो किस खुशी में, माया ने डीसीपी के दामाद मुनव्वर की तरफ देखकर कहा। वो तो तुम्हें थाने चलकर ही पता चल जाएगा, डीसीपी के दामाद मुनव्वर कहा। ले चलो इसे, उसने लेडी कांस्टेबल को ऑर्डर दिया। तब तक सभी बाहर आ गए थे। माया के हाथों में हथकड़ी देख अर्चना जी ने गहरी सांस लेकर अपनी आंखों बंद कर ली। एक घंटे के अंदर मैं बाहर और फिर तेरे ससुर और तेरी उल्टी गिनती शुरू, माया ने दांत पीसते हुए कहा। ये लड़की तमीज से बात कर जानती नहीं है क्या कि वो कौन है, लेडी कांस्टेबल ने माया पर गुस्सा करते हुए कहा। अपने सामने उसकी ऊंची आवाज़ सुनकर माया की मुट्ठी कस गई। माया ने अपनी गर्दन सनकी की तरह हिलाए और उस लेडी कांस्टेबल को घूरा। शायद तू मुझे नहीं जानती, माया ने का संकीपन उसके बर्ता से दिख रहा था। तुझे तो थाने चलकर बताऊंगी, उस लेडी कांस्टेबल ने माया को देख गुस्से से कहा। पर वो ये नहीं जानती कि थाने चलकर क्या होने वाला था उसके साथ। प्लीज़ लाइक और कमेंट करते रहे और रिव्यूज़ भी देते रहे। चैप्टर 57 डर। वही पुलिस जब माया को लेकर थाने पहुंची तो डीसीपी के दामाद मुनव्वर ने माया की तरफ देखकर शैतानी मुस्कुराहट के साथ फुसफुसाते हुए कहा, तो माया अब अपनी आधी जिंदगी जेल में सड़ना क्योंकि तुम्हें अब कोई नहीं बचा सकता, उसने माया का मजाक बनाया। दरअसल कल रात माया ने डीसीपी के गुंडों को सिर्फ घायल नहीं किया बल्कि हर एक को जान से ही मार दिया था। तो डीसीपी ने माया पर उन लड़कों को जान से मारने और अपने पास गन रखने के जुर्म में अरेस्ट कर लिया था, पर उसे माया के खिलाफ सबूत नहीं मिला था। वो तो उसकी ही रची साजिश को कानून के जरिए माया से बदला ले रहा था।
वही माया ने जब मुनव्वर की बात सुनी तो तंज कसते हुए कहा, डीसीपी के पालतू कुत्ते, एक बात अपने इस खाली दिमाग में बिठा ले कि माया को कोई कैद करके नहीं रख सकता, फिर चाहे ये तेरी जेल की सलाखें भी क्यों ना हो। माया ने एक मजाक वाली मुस्कान के साथ उसे देखा। मुनव्वर की माया की बात सुनकर मुट्ठी कस ली। उसने लेडी कांस्टेबल को ऑर्डर दिया, अंदर करो इसे, जेल की हवा खाने से इसकी सारी हेकड़ी निकल जाएगी। वो जाकर अपनी डेस्क पर बैठ गया। माया को उस लेडी कांस्टेबल ने खींचते हुए अंदर कर दिया और जेल का ताला लगाते हुए घेरे से कहा, दो टक्के की लड़की अब जेल फुरफा अपने पंख। वो माया को घूरते हुए वहां से चली गई। माया तिरछी नजरों से उसे जाते हुए देख रही थी। उसने अपनी गर्दन में हाथ डाल सन की स्माइल तरह हिलाई। माया ने अपने हाथ में पहनी रिंग को हल्के से प्रेस किया जिसमें से हल्की सी ग्रीन लाइट शो हुई। माया को कोई बांध कर नहीं रख सकता, वो बुड़बुदाई। और कुछ आधे घंटे के अंदर एक काले रंग का कोट पहने एक लड़की जिसके हाथों में एक फाइल थी, उस लड़की के साथ रेडी भी आया हुई थी। वही दूसरी तरफ वंश अभी अपनी एक मीटिंग डिस्कस कर ही बाहर आया था कि तभी उसका फोन बज उठा। उसने कॉलर आईडी पर नाम देखा और कॉल उठा लिया। जीजू गजब हो गया, मायादी को पुलिस उठा कर ले गई, काया ने जल्दी से अपना गला फाड़ते हुए वंश से कहा। काया की बात सुनकर वंश ने एकदम कॉल वाइज में कहा, मैं क्या करूं, तुम्हारी दी हर वक्त किसी ना किसी से पंगे लेती हैं, तो ये सब होना ही है। वंश ने अचानक से कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। काया ने अपने फोन को घूरते हुए कहा, दी सही कहती हैं, इन्हें थोड़ा तड़पने दो। हूँ। काया का वंश का यूं कॉल डिस्कनेक्ट कर देने से मुंह बन गया। वही वीआर इंडस्ट्री में वंश ने जब कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया तो उसके माथे पर टेंशन की लकीरें उमड़ आए। मिसेज रावल, शायद आपके साथ मुझे अब सख्ती से पेश आना पड़ेगा, वंश ने अपने माथे को मसला। वो अलग था, माया की तरह वंश बिल्कुल भी नहीं था। जैसे माया गुस्सेल खडूस जिद्दी घमंडी थी, वैसे वंश उसे विरुद्ध था। वो साफ दिल का मासूम क्यूट सा चॉकलेट बॉय था। गुस्सा आता था पर कभी कभी, और गुस्सा किस पर कैसे निकालना है ये हमारे वंश बाबू को नहीं पता था। पर माया जो गुस्सा देता है उस पर सारा गुस्सा निकालती है, वो भी अपने तरीके से। पंगे लेना माया के खून में था। वही वंश ने माया के जेल जाने से कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि उसे पता था उसकी बीवी को ऐसे मामलों में उसकी कोई जरूरत नहीं है। पर हमारे वंश बाबू ने कुछ और ही ठान लिया था। वही पुलिस स्टेशन में मुनव्वर ने अपने सामने काले कोट पहने लड़की को देखा तो वो हैरान रह गया। कौन हो तुम और बिना मेरी परमिशन के अंदर कैसे आए? वो चिल्ला उठा। अपने पैरों पर चल अंदर आया हूँ, और हाँ, काले कोट को अंदर आने के लिए परमिशन की जरूरत नहीं होती, उस लड़की ने अकते हुए कहा और एक कागज निकाल कर उसके सामने करते हुए कहा, माया शेखावत उर्फ मिसेज रावल के बेल पेपर हैं तो छोड़ दीजिए उन्हें।
ना कोई इंट्रोडक्शन और ना ही कोई आदर, सीधा ऑर्डर उस लड़की ने मुनव्वर को दिया। मुनव्वर ने उसे ऊपर से नीचे तक देखते हुए कहा, ओ तो माया शेखावत की वकील साहिबा है आप। पर मिस वकील साहिबा, अब आपकी माया को जेल जाने से कोई नहीं बचा सकता। उसने अभी इतना ही कहा था कि उसकी डेस्क पर रखा उसका फ़ोन बज उठा। कॉल देख रेडी और उस लड़की के चेहरे पर मुस्कान तैर गई। मुनव्वर ने कॉल रिसीव किया कि दूसरी तरफ से डीसीपी की अपने गुस्से को दबाते हुए आवाज आए, छोड़ दो उस माया शेखावत को। पर ऐसे कैसे ससुर जी, मछली बहुत आर से बाद कांटे में फंसी है, यही सही मौका उसे दबोच लेने का, इसलिए आप भूल जाए कि मैं माया शेखावत को आज़ाद कर दूंगा। डीसीपी की बात सुनकर मुनव्वर ने साइड जाकर धीरे से दांत पीसते हुए कहा। डीसीपी ने गुस्से से हुए कहा, ऊपर से ऑर्डर आया है, मेरे ऊपर भी कोई है जिसके हमें ऑर्डर फॉलो करने पड़ते हैं, तो अभी के अभी छोड़ दो उस माया को, बाद में देख लेंगे उसका क्या करना है, कहकर उसने कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। मुनव्वर ने गुस्से से फोन दीवार पर पटक दिया और माया को छोड़ने का ऑर्डर दिया। एक घंटा भी ठीक से नहीं हुआ और माया बाहर मुनव्वर के सामने हेल क्वीन की तरफ बैठी थी। कहा था ना कि दो घंटे के अंदर मैं बाहर, और अभी तो मुझे यहाँ आए एक घंटा भी पूरा नहीं हुआ है, माया ने अपने घड़ी को देखते हुए मुनव्वर से एविल स्माइल करते हुए कहा। मुनव्वर सिर्फ दांत पीसता रह गया। माया चेयर पर से खड़ी हुई और उस लेडी कांस्टेबल के पास जाकर उसे घूरने लगी। ऐसे आंखें किसको दिखा रही है, हाँ नीची कर वरना है। वो लेडी कांस्टेबल कह ही रही थी कि तभी माया ने एक जोरदार थप्पड़ उसे जड़ दिया। उसके होंठ फट गए। वह सभी हैरान परेशान माया को देखने लगे। वही रडी और उस वकील लड़की ने एक दूसरे को देखना में गर्दन हिला दी, जैसे कह रही हो कि ये कभी नहीं सुधर सकती। वो लेडी कांस्टेबल ने घबराहट से माया को देखा। तभी माया ने अचानक से ही उसके बालों को कसकर पकड़ लिया और उसके सिर को दीवार पर मारा और कॉल्ड वाइज में कहा, तू मुझे तमीज सिखा रही थी, मुझे माया शेखावत को और मेरे सामने ऊंची आवाज में बात की। घेरे से क्या औकात भूल गई थी या फिर तमीज, वर्दी का जोर किसी को के सामने दिखाना समझी, मेरे सामने बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मैं कोई सड़क छाप लड़की नहीं, माया शेखावत हूँ जिसे अपने सामने सिर्फ अपनी ही ऊंची सुनना पसंद है, समझी। माया ने उसके जबड़े को मसला, क्योंकि वो लेडी कांस्टेबल वर्दी पहन रिश्वत लेने वालों में से थी, वर्दी का फायदा उठाने वालों में से, जिसे माया तमीज से बात तो क्या इज्जत देना भी पसंद नहीं करती। उस लेडी कांस्टेबल के सिर से खून निकलने लगा था। कुछ देर पहले उसकी आंखों में जो घमंड था अब माया शेखावत नाम के खौफ में तब्दील हो गया था। कुछ देर बाद जब माया थाने के बाहर थी तभी उस लड़की ने कहा, यार तेरी ये पंगे लेने की आदत अब आएगी मेरी माँ, क्या जरूरत थी उस लेडी कांस्टेबल की धुलाई कर अपना इंट्रोडक्शन देने की, तू ना कानून को हाथ में लेना बंद कर दे, उसने माया को समझाया।
ये निशी थी, माया की एक लौती बचपन की दोस्त जो एक लोअर थी, और वो रेप वाला केस भी यही हैंडल कर रही थी। एक यही थी जो माया को जो मुंह में आए बक देती थी, और माया भी इसे कुछ नहीं कहती थी। कानून को हाथ में नहीं लेती मैं, कानून को तो अपनी जेब में लेकर घूमती हूँ। और वैसे भी क्या उखाड़ लेगा तेरा ये कानून, जो एक मासूम को इंसाफ नहीं दे सका। बिकाऊ कानून उस दिन भी बिक गया था और आज भी बिक गया, माया ने निशी को घूरते हुए कहा और कार में बैठ गई। माया उस बच्ची को इंसाफ मांगने कानून के पास गई थी, पर लड़कों के चारों परिवार ने जज को ही खरीद लिया, तो आज माया ने सीएम को खरीद लिया, जो बताता है कि कानून बिकाऊ है, जिसके जेब में पैसा कानून भी उसी का। रेडी कार ड्राइव कर रही थी। माया और निशी पीछे बैठे थे। माया खामोशी से बाहर देख रही थी कि भी निशी ने माया की तरफ एक फाइल बढ़ाते हुए कहा, ये ले, इस पर साइन कर दे, फिर ये फाइल मैं तेरे वंश बेबी को भेज दूंगी। निशी की एक आदत थी कि बिना कुछ सोचे समझे बोल देने की। माया ने वंश बेबी उसके मुंह से सुना तो दांत पीसते हुए कहा, वो सिर्फ मेरा है, तो जाहिर सी बात है उसे वंश कहने का और बेबी कहने का हक सिर्फ मेरा है, समझी। उसे गुस्सा आया क्योंकि वो वंश के लिए पॉजेसिव थी। उसका वंश था ही ऐसा कि कोई भी लड़की देखते ही उस पर दिल हार जाए। आखिर चॉकलेट बॉय जैसे लड़कों की चाहत सभी लड़कियों को थी, और जबरदस्ती ये माया ने वंश को अपना बनाया था, तो उसका नाम भी किसी गैर लड़की के मुंह से सुनना मतलब गर्म तेल को उसके कान में डालने के बराबर था। अगर इतना ही प्यार है अपने पति से तो उसे तलाक क्यों दे रही है, समझ नहीं आता कि तू ये सब कर चाहती क्या है। निशी ने आंखें छोटी कर घूरते हुए कहा। अड़ा, माया फुसफुसाई। उसकी बात सुनकर कार चला रही रडी भी असमंजस से मीरा में से उसे देखने लगी। निशी का हाल भी कुछ ऐसा ही था। अड़ा, मैं चाहती हूँ कि वंश बेबी मुझसे दूर होने के ख्याल से ही काम उठे। मैं चाहती हूँ कि उसके दिल दिमाग में ये अड़ा हमेशा रहे कि अगर मैं चाहूँ तो उससे एक झटके में दूर भी हो सकती हूँ। तभी तो मेरा मासूम वंश बेबी अभी मेरे खिलाफ जाने की दोबारा कोशिश नहीं करेगा, माया ने उन तलाक के पेपर को देख इविल स्माइल करते हुए कहा। निशी और रडी हैरान रह गई माया की बात सुनकर। तू सच में सनकी है माया, जो खुद के पति के खिलाफ षड्यंत्र कर रही है, निशी ने हैरानी से कहा। षड्यंत्र नहीं है ये, मेरा जुनून, मेरी दीवानगी है ये मेरे वंश बेबी के लिए, माया ने जुनून से कहा। वंश सिर्फ माया का पति और प्यार ही नहीं बल्कि एक जुनून और एक दीवानगी थी उसके लिए। निशी ने माया की बात सुनकर एक गहरी सांस ली और कहा, खैर ये सब छोड़ और ये ले तेरी शेखावत इंडस्ट्रीज के पेपर जो जीजा जी ने तेरे नाम वापस कर दी हैं। उसने शेखावत इंडस्ट्रीज के पेपर माया को दिए। तारांकन कल चैप्टर ना देने के लिए सॉरी, पर मेरे एग्जाम चल रहे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। कल मैं दस बजे कॉलेज चली गई थी और फिर पेपर तीन बजे छूटा, फिर लाइब्रेरी में एक घंटा चला गया और फिर घर आने में लगभग एक घंटा और फिर थोड़ा घर का काम और थकान, जिस कारण से चैप्टर अपलोड नहीं कर पाए। इसलिए इस महीने में चैप्टर इशू होता रहेगा। प्लीज़ कमेंट और लाइक करते रहे। चैप्टर अट्ठावन हैरानी। रात का वक्त था जहां मुनव्वर अपनी शिफ्ट खत्म कर पुलिस स्टेशन से बाहर निकला था और अपनी बुलेट पर बैठने ही वाला था कि तभी अचानक से किसी ने पीछे से उसकी नाक पर रुमाल रह दिया।
वो हटपटा रहा था, पर वो अनजान शख्स उसे ज़्यादा ताकतवर था। देखते ही देखते मुनव्वर रुमाल पर लगे क्लोरोफॉर्म के कारण बेहोश हो गया। कुछ देर बाद एक अंधेरी जगह मुनव्वर की आंखें घिरे घिरे खुली। उसने अपने आप को अनजान जगह पाया तो वो घबरा गया। उसने हिलने की कोशिश की, पर ये क्या था वो हैरान रह गया क्योंकि उसे एक चेयर पर रस्सियों से बांध रखा था। वो खुद को छुड़ाने के लिए स्ट्रगल करने लगा, पर वो नाकाम रहा। वो गुस्से से चिल्ला उठा, कौन है जिसने एक पुलिस वाले को किडनैप करने की हिम्मत की? सामने आ साले, छोड़ूंगा नहीं, तू जानता नहीं है मुझे, मैं इस शहर का इप्स हूँ। पर उसकी वो आवाज़ उस खाली अंधेरी जगह गूंज उठी। कुछ पल बाद उस अंधेरी जगह का शेटर ऊपर उठा। उसने देखा वहाँ एक आदमी खड़ा था। उसने एक हुडी पहनी हुई थी, चेहरे पर मास्क था, उसके हाथ में एक मजबूत चेन थी। कौन है तू? मुनव्वर ने कहा, पर उसे जवाब नहीं मिला। वो घबराने लगा। वो आदमी घिरे घिरे उसके करीब बढ़ता जा रहा था। वो हुडी वाला शख्स मुनव्वर के इर्द गिर्द घूमने लगा। देख भाई, तू जो कोई भी है मैं नहीं जानता और न ही जानना चाहता हूँ, पर अभी वक्त है, छोड़ दे मुझे, शायद मैं तुझे जाने दूँ क्योंकि मैं एक पुलिस वाला हूँ तो। आह है, वो कह ही रहा है कि उस शख्स ने गुस्से से उसके गले में चेन अड़ाल कर ऊपर अपना जोर लगाने लगा। मुनव्वर का चेहरा कुछ पल में सांस न आने की वजह से लाल हो गया था। वो छटपटाने लगा। वो शख्स बिना कुछ कहे सिर्फ चेन पर जोर बना रहा था। मुनव्वर की आंखें घिरे घिरे बंद हो रही थी। तभी उस शख्स ने उसे छोड़ दिया। मुनव्वर गहरी गहरी सांसें लेकर खुद को शांत करने लगा। वो घबरा गया उस शख्स से। तभी उस शख्स ने कॉल वाइज में कहा, दूर रहो तुम दोनों ससुर दामाद उसे से, वो मेरी जान है और अगर मेरी जान को तुम दोनों के कारण कोई खरोच भी आए ना तो आज तो सांसें कुछ पल रोकी हैं, अगर तुम दोनों नहीं रुके तो कहीं हमेशा हमेशा के लिए ना रुक जाए। उसने मुनव्वर को एक वार्निंग लुक दिया, चला गया। उसके जाते मुनव्वर ने खुद की रस्सियों को ढीला पाया। वो हद से ज़्यादा घबरा गया था, इसलिए एक पल गवाए वहां से निकल गया। वही वो शख्स उस जगह से दूर आकर एक कार में बैठ गया। मार डालना चाहिए था ना उसे, वैसे भी पुलिस के नाम पर सिर्फ एक धब्बा था, ड्राइवर सीट पर बैठे अर्जुन ने कहा। उसकी बात सुनकर वंश ने अपनी हुडी उतारते हुए कहा, अगर मार देता तो कल सुबह पुलिस का सारा शक मेरी बीवी पर जाता जो आज ही उसे पंगा लेकर आए हैं। ये वंश था जो मुनव्वर को यहाँ लेकर आया था, क्योंकि डीसीपी को रोकना है तो लड़ना भी जरूरी था। वंश की बात सुनकर अर्जुन ने गहरी सांस लेकर कहा, वैसे तलाक का क्या, क्योंकि तेरी बीवी ने तो उन साइन कर तुझे भेज दिए हैं, तो मैं भी साइन कर दूंगा, वंश ने कहा। अर्जुन ने उसे घूरा, मुझे लगता है मिसेज रावल को हैंडल करना है तो मुझे थोड़ा उसके जैसा बनना पड़ेगा, क्योंकि उसकी कमजोरी मैं हूँ और उसका फायदा अब मैं उठाऊंगा।
वंश ने ठान लिया था कि अब वो माया को एहसास दिलाएगा कि अब वो माया शेखावत नहीं बल्कि मिसेज रावल हैं, जिसकी एक पत्नी की जिम्मेदारी भी है। घेरे घेरे दिन बीतने लगे थे। सब कुछ शांत था। डीसीपी भी वही इस बीच काया और अर्जुन की सगाई भी कर दी गई थी। रेडी और डेनियल की लाइफ भी नॉर्मल चल रही थी, पर वंश और माया की लाइफ सबसे अलग, क्योंकि जब से वंश ने डिवोर्स पेपर पर साइन कर दिया था तब से माया बौखला गई थी। उसे अंदाज भी नहीं था कि वंश साइन करेगा, पर वो अपने ही पति को हल्के में ले रही थी। आज माया अपने बिजनेस पार्टनर के साथ डिनर पर एक सेवन स्टार रेस्टोरेंट में डिनर पर आए थी। दो बिजनेस की बात करते हुए डिनर कर रहे थे। तभी माया का ध्यान मेन डोर की तरफ गया। उसकी आंखें छोड़ी हो गई। उसने देखा कि उसका वंश बेबी किसी गैर लड़की के साथ हंस हंस कर बातें करते हुए अंदर आ रहा था। पर उसने लड़की को देखा, वो गुस्से से कांप उठी। ये रिया थी जो वंश का हाथ पकड़े हुई थी। दोनों को देख लग रहा था कि जैसे दोनों रिलेशनशिप में हैं। माया की पकड़ चम्मच पर कस गई। तभी माया के बिजनेस पार्टनर ने कहा, ऑल गुड मिस शेखावत। उसने माया के बदलते भाव को देखा। माया ने उसकी तरफ देखकर बस स्माइल कर दी और जबरदस्ती खाना खाने लगी, पर उसका सारा ध्यान कोने में लगी टेबल पर बैठे वंश और रिया पर था, जो बातें तो ऐसे कर रहे थे जैसे डेट पर आए हो। कुछ देर बाद डिनर खत्म होने के बाद माया और बिजनेस पार्टनर दोनों बाहर आए। माया ने गुस्से को दबाते हुए एक स्माइल के साथ उन्हें विदा किया और फिर गुस्से से लाल चेहरा लेकर तमतमाते हुए अंदर आए। उसने देखा कि उसका वंश बेबी वॉशरूम जा रहा है। माया ने ना आव देखा ना ताव, सीधे वंश के पीछे वॉशरूम में पहुंच गई। वंश ने माया को देखा तो जल्दी से कहा, ये जेंट्स वॉशरूम है मिस, लेडीज उधर हैं। वो हाथ वॉश कर जाने लगा। वंश ने माया को देख ऐसा कहा कि जैसे उसे जानता ही नहीं हो, जिसे देखकर माया का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। माया ने आगे बढ़ वंश का कॉलर पकड़ दांत पीसते हुए कहा, तलाक हुआ नहीं कि और तुम अभी से किसी गैर लड़की के साथ हाथ में हाथ डाल दांत दिखाते हुए डिनर पर पहुंच गए। माया को गुस्सा आ रहा था। उसे पसंद नहीं था अपनी चीज़ों को किसी और के साथ शेयर करना। तो यह तो उसका वंश बेबी था जिसे वो किसी भी हाल में शेयर करने का सोच भी नहीं सकती थी, पर उसका वंश बेबी तलाक पेपर साइन कर डेट पर जा रहा है। वंश ने जब माया की बात सुन तो उसका हाथ अपने कॉलर से हटा दिया और उसे दूर हो कहा, मिस शेखावत, शायद आप भूल रहे हैं कि तलाक का फैसला खुद आपका था, मेरा नहीं, पर मैं खुश हूँ कि तुमने मुझे तलाक दिया। वंश की बात सुनकर माया हैरान रह गई। उसने हैरानी से वंश को देखा। तुम तुम कहना क्या चाहते हो? माया ने कहा। देखो तुम अपने आप को, तुम लड़की होकर भी लड़कियों जैसी नहीं हो, ना कोई सादगी ना कोई शर्म लिहाज, और तो और तुम मेरी बीवी बनने के लायक भी नहीं हो। तुम्हें ना खाना बनाना आता है ना तुम्हें एक बीवी बनना आता है। तुम्हारे साथ रहकर मुझे सिर्फ बेड पर सेटिस्फैक्शन महसूस होता था।
और तुम्हें सिर्फ बेड पर ही बीवी का फर्ज निभाना आता है, बाकी तुम्हें बिजनेस, सेक्स और बदला देने के अलावा कुछ नहीं आता। तो मैंने ठान लिया कि मैं अब रिया से शादी कर सेटल हो जाऊँ, ताकि जब काम से थका हारा घर आओ तो जल्दी से पानी का ग्लास मेरे सामने हो। वो हर मायने में तुमसे परफेक्ट है मिस शेखावत, वंश ने माया को देखते हुए कहा और आगे कहा, एक्सक्यूज मी, शायद अब मुझे जाना चाहिए क्योंकि मेरी होने वाली बीवी मेरा वेट कर रही होगी, कहकर वो माया को इग्नोर कर चला गया। माया भूत बन खड़ी थी। वंश की हर एक बात उसके कानों में गूंज रही थी। माया का शांत चेहरा था पर दिमाग खराब हो गया वंश की हर एक बात सुनकर। Chapter 59 romance in the car. Restaurant के बाहर वंश ने रिया के लिए कैब बुक कर दी थी, जिसमें बैठकर वो निकल गई। वही वंश भी अपनी कार में बैठने ही वाला था कि तभी अचानक से माया दनदनाते हुए उसके पास आए और उससे उसकी ही कार की चाबी छीनकर उसका कॉलर पकड़ उसे जबरदस्ती कार में बिठा दिया। ये सब इतनी जल्दी हुआ कि वंश बेचारे को कुछ समझने का मौका ही नहीं मिला। वो हैरानी से माया को देखने लगा, जो चेहरे पर दुनिया भर का गुस्सा लिए ड्राइविंग सीट पर बैठने जा रही थी। वंश माया पर चिल्लाया, ये क्या हरकत है मिस शेखावत? माया ने वंश की बात को इग्नोर कर कार चालू की और तेजी से सड़क पर दौड़ाने लगी। कार की स्पीड इतनी थी कि वंश ने अपना थूक निगल लिया। उसने माया की तरफ घेरे से देखा। उसे आज अपनी बीवी में काली माँ दिखाई दे रही थी। माया बेहिसाब गुस्से में दिख रही थी। उसे वंश का कहा हर एक शब्द चुभ रहा था। उसने उसे एक गैर लड़की से कंपेयर किया, जबकि वो हर तरफ से परफेक्ट है। माया के दिमाग में ये सवाल आया। कार सौ की स्पीड से तेजी से हवा को चिरते हुए आगे बढ़ रही थी। वंश ने कार की स्पीड देख माया से कहा, पागल हो गई क्या, इतनी तेजी से कार क्यों चला रही हो? पर माया ने उसकी एक नहीं सुनी। वंश ने माया को देखकर धीरे से खुद से ही कहा, वंश बेटा आज तेरी जिंदगी की आखिरी रात है। रोनी सूरत बनाते हुए क्या जरूरत थी अपनी पागल बीवी का पागलपन बाहर लाने की, वो खुद को कोसे जा रहा था। दरअसल ये सब वंश ने माया से इसलिए कहा था क्योंकि वो चाहता था कि उसकी बीवी सेफ रहे, अपने काम से काम रखे। वो डरता था कि कहीं माया की जिद और उसका गुस्सा उसे खतरे में ना डाल दे। वो सिर्फ यही चाहता था कि वो उससे दूर ना जाए और उन सब दूसरी बातों से दूर रहे। वंश ने एक बार फिर से माया की तरफ देख रोनी आवाज में कहा, वाइफी प्लीज कार रोक दो, वरना हम दोनों ही भगवान को प्यारे हो जाएंगे, प्लीज। माया ने वंश की तरफ देखा, कहा, अभी कुछ देर पहले तुम क्या कह रहे थे कि मैं उस रिया के साथ शादी कर सेटल हो जाऊं, दांत पीसते हुए, बहुत शौक है ना पराई औरत पर दौरे डालने का, अब तुम देखो आज मैं सारा किस्सा ही खत्म कर दूंगी, कहकर माया ने कार का गियर बदल दिया और कार तेजी से आगे बढ़ने लगी। तभी वंश ने देखा सामने से एक ट्रक आ रहा था। वंश ने माया को देखते हुए गिड़गिड़ाते हुए कहा, मिसेज रावल प्लीज कार रोक दो। कहते वक्त वंश की नजरें बार बार ट्रक पर जा रही थी जो नजदीक आ रहा था, और माया जानबूझकर उसी तरफ कार चला रही थी। तुम भूल गए हो वंश बेबी की तुम्हारी बीवी कोई साधारण घर संभालने वाली, खाना पकाने वाली लड़की नहीं, बल्कि शेखावत इंडस्ट्रीज की मालकिन माया शेखावत है, जिसे शायद तुमने हल्के में ले लिया, माया ने एविल स्माइल करते हुए कहा।
आगे सामने से आ रहे ट्रक को देखते हुए आगे कहा, चलो आज साथ में मरते हैं, क्योंकि जब तक मैं जिंदा हूँ तब तक मैं वंश को जुनून से देखते हुए मैं तुम्हें किसी का नहीं दूंगी, because you only mine Vansh, only mine. Maya ने सनकी स्माइल करते हुए अपने आखिरी शब्द कहे। वंश माया को देखता ही रह गया, जो उसे ही देख रही थी। तभी ट्रक के बजे हॉर्न से वंश होश में आया और उसने सामने देखा तो उसकी आंखें हैरानी से बड़ी हो गई। वंश ने फुर्ती दिखाते हुए स्टीयरिंग व्हील को पकड़ जोर से घुमाया तो कार तेजी से सामने लगे एक पेड़ से जा टकराए। वंश ने माया के सिर पर जल्दी से हाथ लगा दिया ताकि उसका सिर सामने से न टकराए, पर माया का तो नहीं पर वंश के सिर पर जरूर चोट लगी थी जिसे खून निकलने लगा था। सब कुछ कुछ पल के लिए शांत हो गया। तभी वंश ने गरजते हुए माया से गुस्से से कहा, मिसेज रावल आज आपकी जिद में हम दोनों मर जाते, पता भी है आपको? मैं कुछ कहता नहीं, इसका ये मतलब नहीं कि आप जो मर्जी दिल में आज वो करे, कभी तो शांत दिमाग से सोचा करो तुम। वो अभी कह ही रहा था कि माया अपनी सीट पर से उठी और वंश की गोद में जाकर उसके होठों पर अपने होठ रख वंश को खामोश कर दिया। माया लगातार वंश के बालों को सहलाते हुए उसके होठों को चूमने लगी, पर वंश जो गुस्से में था वो किसका कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा था, जिसे महसूस कर माया ने वंश के हाथों को पकड़ अपनी कमर पर रख दिया और धीरे से कान में फुसफुसाते हुए कहा, मुझे किस बकरे वंश बेबी। उसकी आवाज में एक नशा था। वंश ने गुस्से से अपना मुंह फेर लिया। आज अगर उसने सही वक्त पर स्टीयरिंग फिराया नहीं होता तो आज दोनों ही मर जाते। माया ने देखा उसका वंश बेबी गुस्से में है, जिसे देखकर माया ने एविल स्माइल करते हुए अपने हाथ को नीचे ले जाकर वंश की पेंट की जीप खोलने लगी। वंश माया का हाथ पकड़ लिया और नाराजगी से कहा, क्यों करती हो तुम ऐसी हरकतें? तुम्हें समझ क्यों नहीं आता कि अब तुम माया शेखावत नहीं मिसेज रावल हो? तुम तुम जान हो मेरी, इसलिए अड़ा लगता है कि वही तुम्हारी हरकतों से मैं तुम्हें ही न खो दूं। वंश ने ये सब नम आंखों से घिरे से प्यार और नाराजगी के मिले जुले भाव के साथ कहा था। माया ने जब वंश की बात सुनी तो उससे ही सवाल किया, कितना प्यार करते हो मुझसे तुम? उसकी बात सुनकर वंश ने कुछ पल उसके चेहरे को देखा और कार की डैशबोर्ड से एक गन निकाल और माया के हाथ में थमाते हुए कहा, तुमसे इतना प्यार करता हूँ कि तुम्हारे लिए अपनी जान भी दे सकता हूँ, अगर यकीन ना हो तो आजमा कर देख लो। माया ने वंश की आंखें में देखा जिसने बेहिसाब प्यार था। उसके प्यार को आजमाने की जरूरत नहीं थी। अपनी भाड़े की गर्लफ्रेंड को खुद से दूर रखा करो वंश बेबी, नहीं तो अब मैं उसे इसी गन से मार दूंगी, माया ने वंश के चेहरे पर गन फिराते हुए कहा। माया की बात सुनकर वंश हैरानी से उसे देखा। ऐसे मत देखो वंश बेबी, क्योंकि मुझे पता है कि तुमने उसे अपनी नकली गर्लफ्रेंड बनने के लिए पाँच लाख रुपए दिए हैं। माया ने वंश के होठों को काट लिया। दरअसल वंश ने रिया को पैसे दिए थे अपने साथ गर्लफ्रेंड का नाटक करने के लिए ताकि वो माया को जला सके, पर उस दिन जब माया ने रिया को अपना संकीपन दिखाया था तभी रिया ने अड़ा के मारे सब कुछ सच माया को बता दिया। वंश ने एक गहरी सांस ली और नाराजगी से कहा, तो सब कुछ पता था तो ये सब क्यों किया? गुस्सा वंश बेबी, गुस्सा नाटक हो या हकीकत, तुमने जो कुछ भी कहा था वो मुझे गुस्सा दिला गया और ऊपर से तुमने उस चुड़ैल रिया का हाथ पकड़ रखा था जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, माया ने कॉल वाइज में कहा।
दोनों एक दूसरे की आंखों में देख रहे थे। वंश माया को देखा, उसे माया को देख अब कंट्रोल नहीं हो रहा था। माया ने अपना बिजनेस सूट पहना हुआ था जिसमें वो हमेशा की तरह हॉट और खूबसूरत दिख रही थी। भाड़ में तलाक और नाजारगी, वंश कहा और माया के होठों को गिले चुंबन से गिला करने लगा। माया भी वंश के बालों को सहलाते हुए उसे किस करने लगी। आज वो दो महीने बाद एक दूसरे के करीब आए थे। माया किस करते हुए वंश के शर्ट के बटन खोलने लगी, जिसे देख वंश ने किस ब्रेक करते हुए कहा, यहाँ ये सब नहीं वाइफी, रिक्स लेना सीखो वंश बेबी, जो मजा कार में करने में है वो बेडवर नहीं, और वैसे आज हम कार में रोमांस करते हैं, माया ने मदहोशी से भरी आवाज में कहा और वंश की शर्ट के बटन खोलने लगी। वंश ने माया की पहली लाइन सुनकर उसे देखा, जैसे कह रहा हो तुमसे शादी की है अब और कितना रिस्क लूं। माया ने शर्ट निकाल फेंक दी और कार लॉक कर अपनी भी शर्ट निकाल फेंक दी तो वंश ने सीट एडजस्ट कर माया को सीट पर लेटा दिया और उसके होठों को चूमने लगा। घिरे घिरे कर दोनों के कपड़े कार में बिखर गए थे। वंश माया के होठों को छोड़ा और उसकी गर्दन को चूमते हुए घिरे घिरे नीचे की तरफ बढ़ने लगा। माया आंखें बंद कर आहें भर रही थी। वो वंश के बालों को हल्के हल्के खिंच रही थी, जिसे वंश और एक्साइटेड हो रहा था। वंश ने जब माया के उभारों को देखा तो वो मानो पागल हो उठा। उसने माया के चेहरे को देखते हुए उसके उभारों को मुंह में भर सक करने लगा। आह, माया मीठे दर्द से कराह उठी। उसने वंश का चेहरा अपने सीने में दबा दिया। वंश लगातार उन्हें सक करता जा रहा था। माया तेजी से आहें भर रही थी। वंश ने उसके उभारों को काटा। आह वंश बेबी, हम प्लीज बाइट मत करो आहा, माया ने कराहते हुए कहा। वंश ने माया की बात सुनकर उसके दांत निप को उंगलियों से छेते हुए कहा, आपने अभी मेरी बात नहीं सुनी मिसेज रावल, तो कब मैं क्यों आपकी बात सुनूं, उसने कहकर माया के उभारों को काट लिया। माया उस दर्द से तड़प उठी। वो दर्द दर्द भरा नहीं था, वो दर्द मीठे दर्द से भरा था जो उसे पसंद था। माया ने मदहोशी से भरी आवाज में कहा, तो हम तुम मुझे दर्द दोगे? हाँ, वो भी रात भर, वंश ने कहा और धीरे धीरे नीचे जाते हुए माया के पेट को चूमते हुए उसके पैरों के बीच उसकी किटी को चूमने लगा। माया की कमर एक इंच ऊपर उठ गई। उसने वंश के बालों को कसकर पकड़ लिया। वो वंश के लिए तैयार थी। माया से अब और कंट्रोल नहीं हो रहा था। उसने आहें भरते हुए कहा, प्लीज वंश, आहा वंश बेटी, अब और मत तड़पाओ अपनी बीवी को प्लीज। वंश माया की बात सुनकर उसके ऊपर आया और उसकी उभारों को प्रेस करते हुए घिरे घिरे से माया के अंदर एंटर करने लगा। माया ने कसकर वंश की पीठ पर नाखून धंसा दिए। वंश ने माया की आहें सुन तेजी से कमर हिलाने लगा। माया तेजी से सेक्सुअल वाइज में आहें भरते हुए वंश का नाम ले रही थी। दोनों पति पत्नी इतने वाइल्ड थे कि पेट से टकराई कार भी हिल रही थी। वो एरिया थोड़ा सुनसान था, वहाँ गाड़ियां कम ही गुजर रही थी और इसी का फायदा वंश और माया खुलकर ले रहे थे। कुछ देर बाद माया वंश की कमर पर बैठी उसे खुद में समा रही थी।
दोनों इन प्यारे के पलों में खोते चले जा रहे थे। माया की सिसकियां परवान चढ़ रही थी। कुछ दो घंटों बाद ये सिलसिला घिरे घिरे खत्म हुआ। माया वंश के सीने पर सीर रह लेटी हुई थी। वो अपनी उंगली से वंश के सीने पर माया नाम लिख रही थी, जिसे वंश महसूस कर सकता था। वंश माया के बालों को प्यार से सहलाते कुछ सोच रहा था। तभी वंश ने कुछ सोचते हुए माया से कहा, अगर मैं कभी तुमसे हमेशा के लिए दूर जाना चाहूँ तो, तो क्या तुम मुझे जाने दोगी? उसने ये सवाल इसलिए किया क्योंकि माया का अपने प्रति जुनून देख उसके मन में सवाल चलने लगे। वंश की बात सुनकर माया की उंगली रुक गई। हाँ, जाने दूंगी मैं तुम्हें खुद से दूर, पर फिर तुम्हें ढूंढकर बर्बाद कर दूंगी, क्योंकि जो चीज़ मेरी नहीं होती उसे मैं किसी मैं और का भी नहीं होने देती। माया ने वंश की आंखें में देखते हुए सन की स्माइल करते हुए कहा। उसकी बात सुनकर वंश ने माया के बालों में उसके कान के पीछे करते हुए प्यार से कहा, तुमसे दूर जाकर बर्बाद होने से अच्छा मैं तुम्हारी बाहों में रहकर बर्बाद हो पसंद करूँगा। प्लीज़ कमेंट करें और रेटिंग करते रहे और रिव्यूज़ भी देते रहे। चैप्टर 60 प्रेग्नेंट काया और कोर्ट मैरिज। अगले दिन शेखावत इंडस्ट्री में माया अपने केबिन में बैठी कुछ फाइल चेक कर रही थी। तभी उसे केबिन का डोर नॉक हुआ। आवाज़ सुनकर माया ने बॉसी आवाज़ में कम इन कहा। केबिन का डोर ओपन हुआ और एक आदमी अंदर आया जिसके हाथ में फूलों का बुके था। मैम ये आपके लिए आया है, उस आदमी ने कहा जो कंपनी में काम करता था। उसकी बात सुनकर माया ने ऊपर देखा। बुके देख उसने उसे टेबल पर रखने का इशारा किया। आदमी ने बुके टेबल पर रख दिए। तभी माया ने उन फूलों को देखते हुए पूछा, किसने भिजवाए हैं ये? मैम एक आदमी आया था, उसने कहा कि मैं ये आपको दूं, उस आदमी ने कहा। माया ने उसे जाने का इशारा किया। माया चेयर पर से खड़ी हुई और उस फूलों के बुके को हाथ में लेकर देखने लगी। उस पर एक चीट थी। माया ने उन्हें लेकर खोलकर देखा। उस चीट पर सिर्फ माया लिखा हुआ था। माया को चीट देख उस दिन की याद आए जब उसके पीछे ब्लॉक सूट बूट पहने आदमी लगे थे। माया ने बुगे में लगे फूल को हाथ में लेकर देखा। तुम मेरे दुश्मन हो या फिर आशिक, कहते हुए माया ने उस फूल को कुचल दिया। उसने बुगे को कचरे के डिब्बे में डाल दिया। बुदबुदाए तरीका अच्छा था but Maya doesn't like flowers. Maya. वही दूसरी तरफ शेखावत मेंशन में काया वॉशरूम में लगातार हाथ में पकड़े प्रेगनेंसी किट को घूरे जा रही थी। वो बेचैन थी, आंखें नम थी और उसकी नजरें किट पर बनी दो लाइनों पर थी। मैं मैं प्रेग्नेंट हूँ, अब क्या होगा? काया ने रोते हुए सिसकते हुए कहा। दो महीनों से उसके पीरियड नहीं आए थे, उसे थोड़ा थोड़ा डाउट होने लगा था। उसने आज अपना टेस्ट किया जो पॉजिटिव था। काया ने खुद को आईने में देखा और आंसू साफ करते हुए खुद को दिलासा देते हुए कहा, रो मत काया, ये गलत नहीं है, ये हब्बी और तेरा बेबी है। अच्छा से रोते हुए, पर मैं अभी सिर्फ उन्नीस साल की हूँ, मेरी शादी नहीं हुई है, सबको पता चला तो मजाक उड़ाएंगे मेरा। काया फुट फुट कर रो लगी।
उसने जोर से प्रेगनेंसी किट फेंक दिया। उसे गिल्टी फील हो रहा था क्योंकि बिना शादी के प्रेग्नेंट होना उसे अच्छा नहीं लग रहा था। हालांकि उसकी सगाई अर्जुन के साथ हो चुकी थी पर काया ने सीन पर रखा अपना फोन उठाया और रोते हुए किसी को कॉल किया। दो तीन रिंग में कॉल रिसीव हुआ। तभी काया ने रोते हुए कहा, हेलो दी। काया ने माया को कॉल किया था। काया की रोने की आवाज़ सुनकर माया ने घबराते हुए कहा, क्या हुआ तुम्हें, तुम तुम रो क्यों रही हो? उद्धरण चिन्ह। दी प्लीज़ जल्दी घर आ जाओ, प्लीज़ मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है, काया ने बच्चों जैसे रोते हुए कहा और कॉल कट कर दिया। कुछ ही देर में माया काया के पास थी। माया को देखकर काया वाचा जल्दी से उसके गले गल गई और जोर से रोना शुरू कर दिया। माया उसके बालों को सहलाते हुए उसे शांत करने लगी। क्या हुआ बेबी, बताओ मुझे, तुम रो क्यों रही हो? माया ने उसके आंसुओं को पहुंचते हुए कहा। दी I am pregnant, काया ने सिसकते हुए घिरे से कहा। उसकी बात सुनकर माया ने गहरी सांस लेकर कहा, क्या अर्जुन ने इस बच्चे को अपनाने से मना कर दिया? उसकी बात सुनकर काया ने रोते हुए हैरानी से उसे देखा और धीरे से कहा, नहीं दी, मैंने नहीं बताया उन्हें कुछ भी, मुझे ही आज ही पता चला जब मैंने टेस्ट किया। तो रो तो ऐसे रही हो जैसे अर्जुन ने बच्चे को अपनाने से मना कर दिया हो, माया ने उसे घूरते हुए कहा। माया को ये बात कोई बड़ी बात नहीं लगी जिसके लिए उसकी इनोसेंट बहन इतना रो रही है। काया ने उस बात सुनकर कहा, आप इतना कैसे रिलैक्स हो सकते हो दी, मैं प्रेग्नेंट हूँ वो भी बिना शादी के, लोग क्या कहेंगे और मॉम डैड मैं कैसे उन्हें फेस करूँगी। माया ने उसकी बात सुनकर कुछ पल सोचा और काया का हाथ पकड़कर अपने साथ लेकर जाने लगी। काया ने कहा, आप कहाँ लेकर जा रही है मुझे? उद्धरण चिन्ह। माया ने कुछ नहीं कहा, अब उसे लेकर शेखावत मेंशन के बाहर निकल गई और उसे कार में बैठाकर सीधे कपूर इंडस्ट्री में आ गई। माया ने काया का हाथ पकड़ उसे अंदर लेकर जाने लगी। काया कपूर इंडस्ट्री देखकर हैरान परेशान रह गई। सभी को से उन्हें देख रहे थे। माया काया को लेकर दनदनाते हुए अर्जुन के केबिन में पहुंच गई। दोनों को देख अर्जुन हैरान रह गया और साथ में वंश भी जो उसी के साथ था। माया ने काया को अर्जुन के सामने किया और कहा, मेरी बहन प्रेग्नेंट है और मैं नहीं चाहती कि प्रेगनेंसी में ट्रेस लेकर वो अपनी और बेबी की हालत खराब कर दे, इसलिए अभी उससे शादी करो, समझे? वंश, अर्जुन और काया हैरानी से मुंह खोले माया को देखने लगे। तभी अर्जुन ने हैरानी से काया की तरफ देखा तो काया ने घिरे से सिर हिला दिया। अर्जुन काया को देखने लगा। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो इस बात पर क्या करे। उसके होठ हल्के हल्के मुड़ रहे थे। उसने अचानक से नमथी से काया को कसकर गले लगा लिया। मैं डैड बनने वाला हूँ, अर्जुन धीरे से फुसफुसाया। काया ने उसे हग बॉक किया। वो इतनी खुशी की बात पर समाज का विचार कर रो रही थी, पर उसकी बहन ने किसा का भी ख्याल नहीं किया और उसे खुशी की वजह दी। काया ने माया की तरफ देखा, जिसे देखकर माया ने कहा, नो काया। पर अर्जुन से अलग होकर काया भागी मारा के गले लग गई और उसके गालों को चूमने लगी। माया का मुंह बन गया। काया बचपन से ऐसा ही करती थी।
वंश और अर्जुन माया पर हंसने लगे। Thanks दी, काया ने कहा। वही वंश अर्जुन के गले गल गया और कहा, तू तो मुझे भी आगे निकला, कॉन्ग्रेचुलेशंस यार, बाप बन गया है अब अब शादी भी कर ले। उसने अर्जुन की पीठ थपथपाई। तभी माया ने अर्जुन को देखते हुए कहा, तो मिस्टर कपूर अब कांड किया है, तो अब शादी भी कर ही लो, वो भी आज कोर्ट मैरिज, बाहर आ जाना, हम तुम दोनों का इंतजार कर रहे हैं। कहकर माया बाहर जाने लगी, पर उसने देखा उसका वंश बेबी अभी वही खड़ा दांत दिखा रहा था उन्नीस सौ, जिसे देखकर माया ने उसे घूरते हुए कहा, दांत क्या दिखा रहे हो, चलो बाहर, मुझे तुमसे जरूरत बात करनी है। वो उसे घूरते हुए चली गई। वही वंश का तो मुंह ही बन गया, वो माया के कोसते हुए उसके पीछे जाने लगा। उसके जाने के बाद अर्जुन काया के पास घुटनों के बल बैठ गया और उसके टॉप को ऊपर कर काया के पेट को किस करते हुए कहा, मेरी मेहनत का फल। काया ने गुस्से से उसके बालों को खींचते हुए कहा, हब्बी आप कितने ठरकी हो, बेबी में अगर ठरकी ना होता तो आज ये ना होता या फिर होती, अर्जुन ने पेट पर किस्से की बरसात करते हुए कहा। तभी अचानक से काया ने मायूस होकर कहा, पर हब्बी मॉम डैड और आपके मॉम डैड क्या कहेंगे? अर्जुन ने एक गहरी सांस ली और काया के चेहरे को हाथों में भर प्यार से कहा, बेबी अब हम खुद मॉम डैड बनने वाले हैं, और वैसे भी हमारी शादी तो होने ही वाली थी, बस अब वो आज हो रही है, और तुम उनकी परवाह मत करो, हमने प्यार किया है और हमारा बेबी हमारे प्यार की निशानी है। उसने काया के माथे को शिद्दत से चुमा। वही बाहर माया ने फोन पर शादी की तैयारी करने का ऑर्डर दे दिया था। उसने फोन रख वंश को घूरा, तुम यहाँ क्या कर रहे थे? माया ने वंश से कहा। उसे लगा उसका वंश बेबी अपने ऑफिस में अपना काम कर रहा होगा। वही वंश ने माया की बात सुन कहा, वो ऑफिस में आज ज़्यादा कुछ काम नहीं था तो यहाँ आ गया चील करने। उसकी बात सुनकर माया ने वंश के करीब बढ़ते हुए घिरे से कहा, अच्छा तो मेरे पास आ जाते ना, दोनों मेरे ऑफिस की टेबल पर अच्छे से चील करते। कहते हुए माया ने अपने निचले होठ को दांत तले दबा दिया। अपनी बीवी की हरकत देख वंश थूक निगलते हुए पीछे कदम लेने लगा। माया हवसी निगाहों से उसे देखते हुए उसके करीब बने लगी। वहाँ कोई नहीं था क्योंकि वो एरिया पूरा अर्जुन का प्राइवेट था। वही वंश अब दीवार से चिपक गया था पूरा, और माया उससे। माया ने वंश के चेहरे पर अपनी उंगली फिराते हुए सेक्सुअल वाइज में कहा, वंश बेबी चलो हम भी बच्चे पैदा करते हैं, रोज दिन रात बेड पर मेहनत करेगी तो मेहनत रंग लाएगी हमारी। उसने अपनी उंगली को वंश की शर्ट के अंदर लेकर जाने लगी। वंश जो कसकर अपनी आंखें बंद कर खड़ा था, उसने माया को दूर किया और कहा, हम बाहर हैं मिसेज रावल। तो क्या हुआ वंश बेबी, थोड़ी हम यहाँ ही शुरू होने वाले हैं, रात को घर जाएंगे ही ना, तब बिस्तर पर तुम और मैं नंगे एक दूसरे से लिपटे हुए, आहा सोचकर ही मेरे यहाँ कुछ कुछ हो रहा है। माया ने सेक्सुअल वाइज में वंश का हाथ अपने लोअर पार्ट पर रख कहा। वंश बेचारा मासूम बंदा जाना माना बिजनेसमैन पर अपनी बीवी से डरता था। उसकी ठरकी बीवी की तरकतें उसकी सांसें अटका देती थी, क्योंकि था तो वो एक आदमी ही जिसकी माया की नौटी हरकतों से लोअर पार्ट में हलचल होती थी।
वो भी पब्लिक प्लेस में, जो शर्मनाक था उसके लिए। माया धीरे से उसके होठों के करीब बढ़ रही थी कि तभी अचानक से माया को किसी के खांसने की आवाज़ सुन दी, जिसे सुनकर वंश ने भी आंखें खोल माया को दूर किया। माया और वंश ने देखा काया और अर्जुन दोनों ही उन्हें देख रहे थे। वंश बाबू शर्मा गए यार। प्लीज़ कमेंट करें और रेटिंग करते रहे और रिव्यूज़ भी देते रहे। कल का चैप्टर तो बिल्कुल भी मिस मत करना, शायद कल कुछ स्पेशल है।